Very good morning to everyone. कैसे हैं आप सभी? मैं मानकर चल रही हूँ सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेरा नाम है सिमरन कपूर और मैं आप लोगों का फिर से एक बार वेलकम करती हूँ हमारे engineers wallah चैनल पर। और जैसा आप लोग जानते हैं कि SSC JE का crash course की क्लासेस हमारी रेगुलर इस चैनल पर चल रही है और सुबह आठ बजे और शाम को पाँच बजे हमारी Civil Engineering की क्लासेस चलती हैं और Surveying सब्जेक्ट हम लोग मॉर्निंग में रिवाइज कर रहे हैं। और मैं मानकर चल रही हूँ कि जैसे जैसे हम लोग लाइव क्लासेस में रिवाइज कर रहे हैं आप लोग भी अपने एंड से वैसा ही रिवीजन बिल्कुल कर रहे होंगे और क्वेश्चंस भी बहुत से प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर कंटिन्यू करेंगे, स्टार्ट करेंगे। आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं और आज जो हमारा नया चैप्टर स्टार्ट होगा वो है Compass Survey. Compass Survey में बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, अगर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पूछी भी जाएगी तो उसकी मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा न्यूमेरिकल नहीं पूछा जाता। तो Compass Survey चैप्टर ऐसा है जिसमें न्यूमेरिकल से भी क्वेश्चंस आते हैं और थ्योरेटिकल पार्ट या कुछ बेसिक डेफिनेशन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हम लोग इस, इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से आज की क्लास में डिटेल में कवर करने वाले हैं। और Compass Survey में बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स रहते हैं जिन पर आप लोगों को डाउट रहता है। अगर आपने कभी सेल्फ स्टडी की होगी तो मैं मानकर चल रही हूँ अगर आज की क्लास को आप बिल्कुल ध्यान से सुनते हो, कॉन्सेंट्रेट होकर जितनी बातें मैं बोलूँगी उसको साथ साथ नोट डाउन भी करते हो और साथ साथ ध्यान से सुनते भी हो, तो आपके Compass Survey के मैक्सिमम डाउट जो हैं वो यहाँ पर क्लियर हो जाएँगे। ठीक है, चलिए वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो जैसा मैंने आपको बताया आज Compass Survey और traversing हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। तो आज हमने सबसे पहले तो कुछ बेसिक डेफिनेशंस के बारे में जानना है जहां से सवाल जनरली पूछे जाते हैं, और हमें न्यूमेरिकल को सॉल्व करने से पहले भी हमें इन सारी टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। तो पहले हम लोग जानेंगे कि मेरिडियन क्या होता है, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन क्या होता है, इनके बीच का रिलेशन जो है वो हमें कैसे कैलकुलेट करना है। फिर हम देखेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ कंपास, क्योंकि जब नाम ही Compass Survey है तो हम लोग क्या करेंगे, जब भी हमें सर्वे करना होगा तो मेजरली जिस इंस्ट्रूमेंट को यूज किया जाएगा वो है कंपास। कोई बता सकता है कंपास को क्या मेजर करने के लिए किया जाता है? ये एंगल, कौन सा एंगल नहीं समझ आया? फोर बियरिंग, बैक बियरिंग और लोकल अट्रैक्शन। फोर बियरिंग कैसे निकालना है, बैक बियरिंग कैसे निकालना है, लोकल अट्रैक्शन क्या है, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं अगर उसका प्रॉब्लम आएगा तो आज की क्लास में ये हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसी के साथ साथ अगर हमें लास्ट में लगता है कि हमारे ये टॉपिक्स कवर हो गए तो मैं आपको इंक्लूडेड एंगल वाला टॉपिक जो है वो भी आज की आज ही क्लास में कवर करवा दूंगी। ठीक है, चलिए तो जैसा कि आप लोग बिल्कुल सही बता रहे हैं, हम लोगों ने क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे पढ़ा था और क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो कंपास होती है उसकी हेल्प से हम लोग हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर कर सकते हैं। वेरी गुड, सही बताया Sunil Kumar, with respect to some definite, uh, direction. But definite direction की बात क्या है वो धीरे-धीरे आपको समझ में आएगी। हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने पहले से पढ़ रखा है, लेकिन जिसने नहीं पढ़ा है तो वो लोग मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनना। कल आपको एक होमवर्क क्वेश्चन मैंने दिया था और उस होमवर्क क्वेश्चन में कुछ लोग कह रहे थे कि इसका कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, तो मैंने देखा कि इसमें जितने भी ऑप्शंस दिए हुए थे वो मीटर में दिए हुए थे आंसर्स जो थे, पर हमारे पास अगर वॉल्यूम पूछा हुआ है तो मीटर में तो इसका आंसर हो नहीं सकता। तो कुछ लोगों ने इसका आंसर किया था और कुछ लोगों ने इसका आंसर नहीं भी बताया। तो मैं आपको बता दूं कि वॉल्यूम आपको कैलकुलेट करना था, तो क्वेश्चन में थोड़ा सा एरर था, वॉल्यूम निकालना था, लेकिन यहाँ पर जो यूनिट्स थी वो मीटर में लिखी हुई थी। तो कोई इसका आंसर, कितने लोगों ने इसको सॉल्व किया है तो एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो कि क्या आंसर होना चाहिए, जितने भी लोगों ने इसे सॉल्व किया है अभी तक। कल की क्लास में मैंने ये होमवर्क क्वेश्चन दिया था और आपको बोला था कि dimension of the embankment was measured with 20 metre chain. तो 20 मीटर की चेन से मैंने मेजर किया है एम्बैंकमेंट की अलग-अलग डायमेंशंस, ठीक है। And the volume was calculated 400 cubic. तो मीटर क्यूब, चार, 400 मीटर क्यूब मेरे पास क्या निकल कर आया, वॉल्यूम। तो इसका मतलब डेजिग्नेटेड लेंथ जिसका आपने यूज किया था चेन का, उसकी लेंथ कितनी है, 20 मीटर है। जो वॉल्यूम आपने यहाँ पर मेजर किया, मेजर्ड वॉल्यूम, इसको मैं we dash से रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। ये हमारे पास कितना है, 400 मीटर क्यूब। अब बोल रहे हैं it was then find out that chain was 8 centimetre too long. अब चेन जो है वो 8 सेंटीमीटर उसकी लेंथ बढ़ गई है, मतलब क्या हो गया है, एक्सपेंशन हो गया है। तो इसका मतलब मैम एल डैश कैसे लिख सकते हैं, कितनी वैल्यू बढ़ गई है, 8 सेंटीमीटर। तो 20 मीटर प्लस 8 सेंटीमीटर हमारे पास क्या हो गई, रॉन्ग लेंथ ऑफ चेन और टेप। मुझे निकालना क्या है, मुझे वॉल्यूम ऑफ द एम्बैंकमेंट निकालना है। जो लोग कल कह रहे थे कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, तो मुझे ये बताओ क्या फाइनल वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट निकाल सकते हो। मैंने थोड़ा सा यहाँ पर जो यूनिट्स, अ, में एरर दिया हुआ था क्वेश्चन में, मैंने उसको करेक्ट करके लिखा है। तो I hope अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो कल की क्लास में मैंने क्या बताया था कि अगर आपको कैलकुलेट करना है एक्चुअल वॉल्यूम, तो सेम फॉर्मूला लिखिए एल डैश बाय एल, जो हमने ट्रू इंटू ट्रू और रॉन्ग इंटू रॉन्ग वाला लिखा था। बस वॉल्यूम के केस में आपको L dash by L ratio का क्यूब कर देना है और मल्टीप्लाई क्या कर देना है, मेजर्ड वॉल्यूम। यहां से क्या निकल कर आ रहा है, जो एक्चुअल में वॉल्यूम होगा। यहां से क्या निकल कर आ रहा है, जो ट्रू वॉल्यूम होगा या फिर जो हमारा एक्चुअल <coughs> सॉरी जो एक्चुअल वॉल्यूम होगा। अब एल डैश की वैल्यू कितनी पुट करेंगे यहाँ से, एल डैश हमारे पास हो जाएगा 20.08 डिवाइडेड बाय एल हमारे पास 20 मीटर था, इस पूरे का क्यूब कर दीजिए, मल्टीप्लाई बाय मेजर्ड वॉल्यूम कर दीजिए। मेजर्ड वॉल्यूम है हमारे पास 400, तो यहाँ से हमारे पास ट्रू वॉल्यूम या फिर एक्चुअल वॉल्यूम निकल कर आएगा। और अगर इस फॉर्मूला से आप आंसर निकालते हैं तो क्या आंसर आ रहा है बताइए। कुछ लोग अभी ऑप्शन ए बता रहे हैं, तो एक बार मुझे ये बताइए। हाँ, कल मैंने लिखा, उसमें लिखा हुआ था वैल्यू, तो जो आपका exam में लिखा हुआ था जो क्वेश्चन, तो वैसे ही मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया था। तभी बोल रही हूँ कि वॉल्यूम अगर आपको निकालना है तो अब तो आप इसका आंसर गलत नहीं करेंगे, अब इसका आंसर गलत नहीं करेंगे। क्या करेक्ट आंसर आ रहा है? 404.819, तो 404.82 क्यूबिक मीटर, मीटर क्यूब। तो हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी बन जाएगा। ऐसे ही अगर मेरे से एरिया का क्वेश्चन पूछा जाता तो आपको क्या करना था? मैम एरिया के क्वेश्चन में आपको इसी रेशो का एल डैश बाय एल का सिर्फ स्क्वायर करना था और मल्टीप्लाई बाय मेजर्ड एरिया कर देना था। जैसे हम लेंथ में कोई भी, अ, रेस टू पावर नहीं लेते हैं, एरिया में स्क्वायर करेंगे, वॉल्यूम में क्यूब करेंगे। ये दो बातें हमने कल की क्लास में, अ, पढ़ी थी और उसी से रिलेटेड आई होप ये क्वेश्चन अगर exam में आता है इस तरीके का तो आप इसको सॉल्व कर पाते हैं ना। अब आगे बढ़ते हैं। तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो है Compass Survey. कंपास की हेल्प से, जैसा कि अभी आप लोगों ने बताया, कंपास की हेल्प से हम लोग मेजर क्या करते हैं? एंगल मेजर करते हैं। एंगल कौन सा मेजर करेंगे? Horizontal angle. हॉरिजॉन्टल एंगल का मतलब क्या है? हॉरिजॉन्टल प्लेन में जो हमारी बात हो रही है, मतलब हम वर्टिकल एंगल, मतलब देखो वर्टिकल एंगल का मतलब क्या होता है, ये एक बिल्डिंग बनाई मैंने सामने, मैंने बोला बिल्डिंग का टॉप और बिल्डिंग के बॉटम के बीच में कितना एंगल बन रहा है, तो आपने अपना इंस्ट्रूमेंट रखा, बिल्डिंग का टॉप और बॉटम के बीच में जो एंगल निकाला ये वर्टिकल एंगल होगा। यहीं पर इसी बिल्डिंग के दो कॉर्नर थे, इसी बिल्डिंग का एक कॉर्नर ये था, एक कॉर्नर ये था, इन दोनों के बीच जो एंगल होगा उसे हम हॉरिजॉन्टल एंगल बोलेंगे, ठीक है। तो पहली बात तो सबको ये पता होनी चाहिए। With the help of compass मैं हॉरिजॉन्टल एंगल निकालती हूँ, लेकिन कौन सा हॉरिजॉन्टल एंगल निकालते हैं और कैसे कैलकुलेट करते हैं उसको जानने के लिए सबसे पहले हम Compass Survey में जानेंगे कुछ बेसिक डेफिनेशंस। उस बेसिक डेफिनेशंस के बाद मैं आपको बताऊंगी डिफरेंट टाइप ऑफ कंपास कौन सी होती है और एंगल को कैसे मेजर किया जाता है। फिर हम पढ़ेंगे कि अगर कंपास में एरर आ जाता है तो उस एरर को हम लोग क्या बोलते हैं, और वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा, ठीक है। अब मुझे बताइए, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की, तो सब लोग यहाँ पर बोर्ड पे ध्यान देंगे। ये सारी डेफिनेशंस आपको with the help of diagram ही समझ में आ जाएगी। देखिए, तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ ये हमारा अर्थ सरफेस है। क्या मानना है? अर्थ सरफेस, जिसका शेप क्या होता है जल्दी से बता देंगे मुझे। ये हमारा अर्थ सरफेस है, ये अर्थ का नॉर्थ है, ट्रू नॉर्थ, और ये अर्थ का ट्रू साउथ है। आपको पता है कि हमारा जो अर्थ है वो मतलब अपनी ही एक्सिस के अबाउट जो है वो ऐसे रोटेट कर रहा है, इसीलिए सुबह दिन रात शाम हो रही है। अगर ये अर्थ है तो ऐसे घूम रही है वो अपनी एक्सिस पर, सन के अराउंड तो चक्कर लगा ही रही है, लेकिन अपने एक्सिस पर भी घूम रही है। अर्थ जिस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है वो एक्सिस मैंने यहाँ पर डॉटेड दिखा दी, तो वही एक्सिस मैंने यहाँ पर डॉटेड दिखा दी और उसको नॉर्थ और साउथ से जोड़ दिया। मैंने बोला कि अर्थ जिस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है वो पूरी अर्थ सरफेस को जहां पर नॉर्थ पर कट कर रही है या जहां पर साउथ पर कट कर रही है उसको आप ज्वाइन कर दो। इसी नॉर्थ को अब बताओ, अर्थ जिस एक्सिस के अबाउट, जिस एक्सिस के अबाउट घूमने का मतलब है, मान लो ये अर्थ है और ऐसे करके चक्कर लगा रही है, ये इतने सालों से अपनी एक्सिस के अराउंड घूम रही है, ये एक्सिस कभी भी चेंज नहीं होगी, ये एक्सिस हमेशा कांस्टेंट रहेगी, सेम रहेगी, मतलब ये नहीं कि बदलते रहेगी हर साल। तो पृथ्वी जैसे चक्कर लगाएगी अपनी एक्सिस के अराउंड वो सेम रहता है, इसीलिए हम इस नॉर्थ को क्या बोल देते हैं, ट्रू नॉर्थ, कि ये कभी भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। ट्रू नॉर्थ के साथ साथ इसी को और क्या बोल देते हैं, जियोग्राफिकल नॉर्थ। ट्रू नॉर्थ के साथ साथ इसी को क्या बोल देते हैं, जियोग्राफिकल नॉर्थ, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो साउथ होगा जो हमेशा फिक्स रहेगा, ये हमेशा फिक्स क्यों रहेगा, अर्थ जिस एक्सिस के अबाउट घूमेगी वो हमेशा फिक्स रहेगी, तो इसे बोला ट्रू साउथ। ट्रू साउथ को ही हम लोग क्या बोल देते हैं, जियोग्राफिकल साउथ। इसको क्या बोल देते हैं, जियोग्राफिकल साउथ, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ, बात करती हूँ, मान लो हमारा पूरा अर्थ सरफेस है, थ्री डी में होगा, जैसे फुटबॉल है वैसे मान लीजिए वो थ्री डी में है पूरा। अब इस अर्थ सरफेस पर मैंने कोई पॉइंट ए कंसीडर कर लिया, इस अर्थ सरफेस पे मैंने कोई पॉइंट ए कंसीडर कर लिया और मैंने बोला ए पॉइंट पर ट्रू मेरिडियन का मतलब क्या है, तो ए पॉइंट से आपने क्या करना है, ए पॉइंट से जाती हुई इमेजिनरी लाइन अर्थ सरफेस पर जो ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करेगी, तो ये येलो कलर की एक ऐसी लाइन जो इस पॉइंट से पास हो रही है और ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ पर जाकर मिल रही है, इस लाइन को क्या बोल देंगे, इस लाइन को बोल देंगे ट्रू मेरिडियन। क्लियर हो गया ट्रू मेरिडियन क्या होता है? ट्रू मेरिडियन का मतलब है किसी भी पॉइंट पर वहां से जाती हुई एक इमेजिनरी लाइन, जैसे मैं अभी जहां पर खड़ी हूं यहां से ट्रू नॉर्थ कहाँ होगा, ट्रू साउथ कहां पर होगा, एक इमेजिनरी लाइन अगर मैं ड्रॉ कर दूं तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रू मेरिडियन बोलते हैं। तो अगर मुझे यहाँ पर कोई बी पॉइंट है, बी पॉइंट का ट्रू मेरिडियन बताना है, तो मैं बी पॉइंट से जाती हुई लाइन जो अर्थ के ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करेगी वो हमारी ट्रू मेरिडियन कहलाएगी, ठीक है। तो ट्रू मेरिडियन मुझे समझ में आ गया। तो मेरिडियन का मतलब सिंपल क्या होता है, मेरिडियन का मतलब सिंपल डायरेक्शन से होता है कि किस डायरेक्शन की तरफ हम बात कर रहे हैं। जैसे अभी और क्लियर होगा, अब हम लोग क्या मानकर चलते हैं, जब हम लोग साइंस पढ़ते हैं तो हम लोग मानकर चलते हैं कि जो हमारा अर्थ है ना, अर्थ की कोर में, अर्थ की कोर में मतलब आपने अगर फिजिक्स में देखा होगा, हम इतना ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे, तो अगर ये अर्थ सरफेस है, इसकी कोर में एक मैग्नेट है। मैग्नेट सबने देखा है, मैग्नेट तो बचपन में खेला भी होगा इससे कभी ना कभी, कि अर्थ की कोर में, अर्थ के अंदर एक मैग्नेट है, ठीक है। अब उस मैग्नेट की वजह से अर्थ के आसपास अपनी कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड रहती है। ये हम प्लस वन टू में पढ़ा करते थे, अगर नहीं भी पढ़ा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अर्थ की कोर में ऐसा माना जाता है कि एक मैग्नेट है और उस मैग्नेट की वजह से अर्थ के आसपास क्या रहती है, मैग्नेटिक फील्ड रहती है। तो अर्थ की कोर में इस मैग्नेट को जो हमने माना है उस वजह से, उस वजह से अर्थ का कहीं ना कहीं मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ भी लाई कर रहा होगा, कहीं भी हो सकता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अभी सिर्फ आपको समझाने के लिए इस डायग्राम में क्या मान रही हूँ, इस डायग्राम में समझाने के लिए मैंने मान लिया कि ये अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ है। क्या मान लिया, ये अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ है, और ये मान लिया ये अर्थ का मैग्नेटिक साउथ है। जो अर्थ की कोर में एक मैग्नेट है उसकी वजह से ये मैग्नेटिक इफेक्ट आया, तो हमने क्या बोला, अर्थ का एक मैग्नेटिक नॉर्थ है और मैग्नेटिक साउथ है। अगर मुझे फाइंड आउट करना है कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट, मान लीजिए सी का मैग्नेटिक मेरिडियन क्या है, तो सी पॉइंट से जाती हुई इमेजिनरी लाइन जो अर्थ के मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करेगी, उस इमेजिनरी लाइन को क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक मेरिडियन। इस इमेजिनरी लाइन को क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक मेरिडियन। क्लियर हुआ मैग्नेटिक मेरिडियन क्या होता है? तो मैग्नेटिक मेरिडियन और कुछ नहीं है, आप जहाँ पर अभी हो, अगर मैं आपके हाथ में एक कंपास दे दूँ, कंपास आपको, कंपास में एक नीडल होगी, कंपास तो फोन में भी आती है, आपने देखी होगी, कंपास में एक नीडल होगी, वो नीडल क्या करेगी, वो नीडल मैम एक नॉर्थ और साउथ की एक डायरेक्शन दिखा रही होगी। तो हमारी कंपास में जो नीडल डायरेक्शन शो कर रही है वो कौन सी डायरेक्शन दिखा रही है, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की डायरेक्शन, ठीक है। तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, अगर हम एक इमेजिनरी लाइन या एक इमेजिनरी डायरेक्शन एज्यूम कर लें उसी सेम डायरेक्शन में जहाँ हमारी कंपास की नीडल दिखा रही है जो डायरेक्शन, तो उसे हम मैग्नेटिक मेरिडियन बोलते हैं। तो ट्रू मेरिडियन का मतलब क्या हो गया, अर्थ सरफेस पर ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन जो उस पॉइंट से पास होगी, और जो डायरेक्शन हमारी कंपास में नीडल दिखा रही है मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन, वो हमारी मैग्नेटिक मेरिडियन हो गई। अब अगली बात करते हैं, यहाँ पर जो तीसरा टर्म लिखा है वो है ग्रिड, ग्रिड मेरिडियन। अब ग्रिड मेरिडियन क्या होता है, ध्यान से देखिएगा।
ग्रिड मेरिडियन क्या होता है? मैंने ये पूरा अर्थ सरफेस बनाया। आपने कभी ना कभी ग्लोब देखा है अपनी लाइफ में? ग्लोब देखा है कहीं ना कहीं? ग्लोब तो देखा ही होगा कभी ना कभी, है ना? कहीं प्रिंसिपल के ऑफिस में गए होंगे या किसी ऑफिस में गए होंगे, क्या पता आपके पास आपके घर पर हो। तो आपने क्या देखा होगा, उस ग्लोब में बहुत सारी ऐसे करके लाइंस बनी होंगी इस तरीके से। ये एक लाइन आ रही है, यहाँ से नॉर्थ से निकल रही है साउथ पे जा रही है, नॉर्थ से निकल रही है साउथ पर जा रही है। अब ये थ्री डी में नहीं है पर फिर भी आई होप आप समझ पा रहे हो, है ना। तो मैंने क्या मान लिया, ये जितनी भी लाइंस है, देखो ये व्हाइट कलर की मैं जितनी भी इनफाइनाइट बहुत सारी लाइंस बना सकती हूँ इसमें। तो मैम व्हाइट कलर से आप ये जितनी भी लाइंस यहाँ पर नॉर्थ से निकलती हुई और साउथ की डायरेक्शन में मिलती हुई बना रहे हो, इन पर्टिकुलर पॉइंट्स को, इस डायरेक्शन को क्या बोलेंगे? क्या इस डायरेक्शन को ट्रू मेरिडियन बोलेंगे? बताओ, यस और नो। क्या इस डायरेक्शन को ट्रू मेरिडियन बोलेंगे कि मैम ये पी पॉइंट का ट्रू मेरिडियन है, ये एक्स पॉइंट का ट्रू मेरिडियन है, क्योंकि ये ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन कर रहा है। अब मुझे क्या करना है, thank you so much Rajneesh. अब मुझे क्या करना है, अब मुझे किसी एक कंट्री की बात करनी है। अब उस पूरे ग्लोब में आपको पता है इतनी सारी कंट्रीज का मैप बना हुआ है। अब आपको किसी एक कंट्री की बात करनी है और मैंने मान लिया वो जो कंट्री जिसकी मैं बात कर रही हूँ वो ये वाली है जो ग्रीन कलर से यहाँ पर दिखाई दे रही है। ये कोई भी कंट्री हो सकती है, ठीक है। अब मैंने क्या करना है मैम, इस कंट्री के लिए, इस कंट्री के लिए मुझे एक रेफरेंस डायरेक्शन चाहिए ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ की। तो मैम यहाँ से तो बहुत सारी लाइंस को आप पास करवा सकते हो। देखिए आप यहाँ से मैम ये लाइन भी जा सकती है, यहाँ से ये लाइन भी जा सकती है, ये भी जा सकती है, तो ऐसे नंबर ऑफ लाइंस जा रही होंगी। पर ये जो ग्रीन कलर से मैंने कंट्री को रिप्रेजेंट किया है, इस कंट्री के सेंटर से जाने वाली ट्रू मेरिडियन वाली लाइन, इस कंट्री के सेंटर से जाने वाली ट्रू मेरिडियन वाली लाइन की जो डायरेक्शन है उसी को ही ग्रिड मेरिडियन बोला जाता है, ठीक है। इसी को क्या बोला जाता है, ग्रिड मेरिडियन बोला जाता है। क्या बोला मैंने, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनना। अगर मैं किसी एक कंट्री का सर्वे कर रही हूँ तो उस कंट्री के सेंटर से जाने वाली ये जो लाइन होगी, इस कंट्री के सेंटर से जाने वाली ट्रू मेरिडियन वाली लाइन को ही या ट्रू मेरिडियन वाली डायरेक्शन को ही ग्रिड मेरिडियन बोला जाता है। तो पूरे ग्लोब में क्या मान लो, कोई भी एक कंट्री उसके सेंटर से जो लाइन जा रही है, कौन सी लाइन, ट्रू मेरिडियन वाली लाइन, उसको ग्रिड मेरिडियन बोलते हैं। तो ये ट्रू मेरिडियन ही होता है। लेकिन जब हम किसी एक पर्टिकुलर कंट्री का सर्वे कर रहे हैं तो उस केस में हमें ग्रिड मेरिडियन को कंसीडर करना पड़ सकता है, ठीक है।
लास्ट आता है आर्बिट्रेरी मेरिडियन। अब आप में से कितने लोगों ने कॉलेज में सर्वे कर रखा है? आप में से जितने भी लोगों ने कॉलेज में सर्वे किया होगा, आपको ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ की डायरेक्शन जो है वो तो कहीं पर पता ही नहीं चली होगी। अगर आपने कभी सर्वे किया होगा, हो सकता है, क्योंकि ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ कहाँ है एक्चुअल में निकालना मुश्किल है हमारे लिए, हम सिर्फ आइडिया से बात कर सकते हैं। तो क्या होगा, आपने एज्यूम कर लिया होगा, आपने किसी भी परमानेंट स्ट्रक्चर के अलोंग एक डायरेक्शन मान ली होगी कि इस डायरेक्शन ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को दे देते हैं, अपनी मर्जी से दे दी होगी। तो जब भी हम लोग एज्यूम करके कोई वैल्यू को कंसीडर करते हैं, जब भी हम एज्यूम करके किसी वैल्यू को कंसीडर करते हैं, तो एज्यूम कर ली ना जो डायरेक्शन, उसको हम क्या बोलते हैं, आर्बिट्रेरी मेरिडियन। तो कोई भी फिक्स आपको एक ऐसा रेफरेंस सरफेस, रेफरेंस के लिए आपने बिल्डिंग मान ली, कोई भी परमानेंट स्ट्रक्चर मान लिया जिसको रेफरेंस मान के आप बाकी के एंगल निकालने वाले हो, जिसको आप ट्रू मेरिडियन मानने वाले हो। तो देखिए ध्यान से सुनिए, ट्रू मेरिडियन का मतलब ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन। मैग्नेटिक मेरिडियन का मतलब मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने वाली लाइन। ग्रिड मेरिडियन मतलब वही ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ वाली लाइन, लेकिन अगर किसी कंट्री के सेंटर से पास हो। आर्बिट्रेरी मेरिडियन मतलब जो आपने एज्यूम किया होगा, ठीक है। अगर ये चारों समझ में आ गए, अगर ये चारों समझ में आ गए जो आपको डायरेक्शंस बता रहे हैं, ये डायरेक्शंस बता रहे हैं, तो अगली जो टर्म है वो भी क्लियर हो जाएगी। और अगली टर्म मैंने यहाँ पर लिखी है बियरिंग। जब भी आप Compass Survey में बियरिंग की बात करते हो तो बियरिंग का मतलब होता है एंगल। जब भी हम Compass Survey में बात करेंगे बियरिंग की, तो बियरिंग का मतलब होगा एंगल। तो अब यहाँ पर देखना जरा, हम क्या बोल रहे थे कि Compass Survey में क्या मेजर करना है मैम, एंगल मेजर करना है। कौन सा एंगल, हॉरिजॉन्टल एंगल। अब मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि ये हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर कैसे करेंगे, ध्यान से देखते जाना। चार डायग्राम बनाते हैं, ये चारों आपको डायरेक्शंस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये चारों आपको डायरेक्शंस रिप्रेजेंट कर रही है। तो एक बार इसको ध्यान से देखिएगा। तो <clears throat> अगर मुझे ये ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ और ये सारी बातें पता चल गई है। अब देखिए, सबसे पहले मैंने रिप्रेजेंट किया कि ये कोई पर्टिकुलर पॉइंट पी था, पी पॉइंट से ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को जाती हुई लाइन, तो इस लाइन को क्या बोल दिया मैम, इस लाइन को आपने बोल दिया ट्रू मेरिडियन, ठीक है। अब मैंने क्या किया, आप इमेजिन कीजिए आप जहां पर बैठे हो वहां से एक इमेजिनरी लाइन सीधी डायरेक्शन में जा रही है, वहां से एक लाइन बिल्कुल सीधी डायरेक्शन में जा रही है। अब वहां से सीधी जा रही है, आपने आप इमेजिन करना आपके राइट साइड में दरवाजा है, खिड़की है, कॉर्नर है, जो मर्जी है।
आपने इस सीधी लाइन से उस कॉर्नर के बीच का, इस सीधी लाइन से इस कॉर्नर के बीच का एंगल मेजर करना है। इस जो मैंने हाथ अभी सीधा रखा है, इसके कंपैरिजन में मुझे ये वाले हाथ का एंगल मेजर करना है। तो ये लाइन मेरी फिक्स रहेगी हमेशा। Compass Survey में हम ऐसे ही एंगल मेजर करते हैं, एक लाइन फिक्स रहती है और दूसरे के विद, इसके विद रिस्पेक्ट टू मैं बाकी पॉइंट्स का एंगल मेजर करती हूँ। तो देखो जरा, ये ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ वाली लाइन हो गई। ये मेरा कोई पॉइंट ए है, मुझे इसका एंगल मेजर करना था, तो मैंने इस वाली लाइन को रेफरेंस माना, किसको? ट्रू मेरिडियन को रेफरेंस माना, और यहाँ से लेकर यहाँ तक एक एंगल थीटा मेजर कर लिया। इस थीटा एंगल को क्या बोलूँगी? इस थीटा वन एंगल को क्या बोलूँगी? True bearing. इसको क्या बोलूँगी? True bearing. क्यों नाम दिया इसको ट्रू बियरिंग, बता सकता है कोई? इसको ट्रू बियरिंग इसलिए नाम दिया क्योंकि यहाँ पर जब आप एंगल मेजर कर रहे हो तो आपने ट्रू मेरिडियन वाली डायरेक्शन को रेफरेंस मानकर काम किया है। ठीक है, अगर मैं बात करती हूँ कि ये हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ है और ये हमारा मैग्नेटिक साउथ है, अगेन मान लिया कि ये मेरा कोई बी पॉइंट है। अब मैं मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन, ये तो मेरी मैग्नेटिक मेरिडियन हो जाएगी। तो इसको रेफरेंस मानकर आपने जो एंगल मेजर किया, जैसे यहाँ पर थीटा टू मेजर किया, इस थीटा टू को क्या बोलेंगे? इस थीटा टू को क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक बियरिंग। तो मैग्नेटिक बियरिंग, अगर आपने रेफरेंस के लिए जो मेरिडियन चेंज कर दिया ना, उसके अकॉर्डिंग आपका बियरिंग का नाम चेंज हो जाएगा। अब तीसरे वाले में बताइए, अगर ये ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ ही है लेकिन कंट्री के सेंटर से जा रहा है, तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया कि मैम ये ग्रिड मेरिडियन है। अगर ये ग्रिड मेरिडियन है तो इस बियरिंग का नाम क्या पड़ जाएगा? ये थीटा थ्री इसको नाम दे देते हैं, तो ये बन जाएगा ग्रिड बियरिंग। थीटा थ्री नाम दे देते हैं, ये बन जाएगा हमारे पास ग्रिड बियरिंग। ठीक है, अगर हम लास्ट में बात करते हैं, ये हमारा आर्बिट्रेरी वैल्यू है, आर्बिट्रेरी नॉर्थ और साउथ है, तो जो आपने एंगल भी मेजर किया होगा थीटा फोर, उसको क्या बोलेंगे? आर्बिट्रेरी बियरिंग। क्लियर है? बताओ, अगर मेरिडियन मतलब डायरेक्शन, अगर डायरेक्शन चेंज हुई तो हमारे एंगल का नाम भी चेंज हो गया। तो ये तो था कि हमें पता होना चाहिए कि ट्रू बियरिंग क्या होती है, मैग्नेटिक बियरिंग क्या होती है। अगर हमें मेरिडियन की बात करनी है तो ट्रू मेरिडियन क्या होता है, मैग्नेटिक मेरिडियन क्या होता है, ये सारी बातें हमें पता होनी चाहिए सबसे पहले। अब मैं बात करती हूँ, अगर मैं Compass Survey कर रही हूँ तो Compass Survey में मैं कौन सी डायरेक्शन को with the help of compass बता पाऊँगी? बताओ जरा, कंपास की हेल्प से इसमें से कौन सी डायरेक्शन है जो मैं कंपास की हेल्प से इजीली बता पाऊँगी? कंपास का कोई काम तो होगा ही, कंपास का कोई काम तो होगा ही।
बोलो। तो कंपास की हेल्प से आप नॉर्थ तो बता पाओगे, लेकिन इनमें से कौन सा वाला नॉर्थ बता पाओगे? आप मैग्नेटिक नॉर्थ बता पाओगे, ठीक है, आप मैग्नेटिक नॉर्थ बता पाओगे। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि जब आप कंपास की हेल्प से मेजरमेंट लोगे ना, जब आप कंपास की हेल्प से मेजरमेंट लोगे साइट पर, तो आप जो एंगल मेजर करोगे वो आपका मैग्नेटिक बियरिंग कहलाएगा, क्योंकि उसकी हेल्प से हम कौन सी बेयरिंग मेजर कर पाएँगे या कौन सी डायरेक्शन बता पाएँगे। भाई कंपास तो हमें मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन दिखाता है, तो हम वही मेजर करते हैं। तो जब भी आप, अभी आपको मैं कंपास की एक फोटो दिखाऊँगी, उसमें जो नीडल होगी, जब भी हम कंपास को कहीं पर भी प्लेस करेंगे, नीडल ने जो डायरेक्शन दिखा दी, इसका मतलब वो मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ होगा, ठीक है। अब देखिए इसी के आगे पॉइंट आता है एक। अब जितने भी आपने यहाँ पर अभी एंगल मेजर किए, अब जितने भी हम एंगल मेजर करते हैं उन एंगल को, या जो बियरिंग जिसको हमने बोला, बियरिंग को लिखने के हमारे पास अलग-अलग तरीके हैं। तो दो मेथड्स के बारे में मेनली हम पढ़ेंगे, एक आएगा होल सर्कल बियरिंग और दूसरा आएगा क्वाड्रेंटल बियरिंग। लेकिन होल सर्कल और क्वाड्रेंटल बियरिंग को समझने से पहले आप लोगों को यहाँ पर एंगल का वेरिएशन कैसा रहता है, कि कौन से क्वाड्रेंट में एंगल कितने से कितने तक वेरी करता है, ये पता होना चाहिए। अभी लोकल अट्रैक्शन की बात नहीं कर रहे हैं हम हर्षित। देखिए तो ये मैंने लिख दिया नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। आपने मैथ्स में कभी ना कभी देखा होगा, लेकिन यहाँ पर फिर से ध्यान से सुन लीजिए। ये वाला हमारा Surveying में फर्स्ट क्वाड्रेंट रहेगा, ये वाला हमारा सेकंड क्वाड्रेंट रहेगा, ठीक है, और ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट रहेगा, और ये सर्वे में हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर जो एंगल होगा वो जीरो डिग्री, यहाँ जो एंगल होगा वो नब्बे डिग्री, यहाँ पर जो एंगल होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री, ये वाला हमारा दो सौ सत्तर डिग्री और लास्ट में आके तीन सौ साठ डिग्री। तो ऐसे करके चारों क्वाड्रेंट्स में हमारे एंगल कंप्लीट हो जाएँगे। अब अगर मैं बात करती हूँ सबसे पहले पहले क्वाड्रेंट की, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में मेरे एंगल की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी, जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में। आगे हमने जितने क्वेश्चंस करने हैं, पहली चीज तो आपको ये क्वाड्रेंट्स क्लियर होने चाहिए, किस डायरेक्शन में लेने हैं और किस क्वाड्रेंट में एंगल कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है। एजीमुथ बताऊँगी अभी आगे। तो यहाँ पर देखिए दूसरा आ गया मैम नाइन्टी से एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में सेकेंड क्वाड्रेंट। तीसरे क्वाड्रेंट में आपका वैल्यू एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर डिग्री के बीच में वेरी करेगा और फोर्थ क्वाड्रेंट में यही वैल्यू दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ डिग्री में रहेगी। तो जब भी मैं कोई एंगल मेजर कर रही हूँ और आपको बोल रही हूँ कि एंगल निकल कर आया दो सौ पचास डिग्री, आपको बोल रही हूँ दो सौ पचास डिग्री, तो दो सौ पचास डिग्री मतलब आपको क्या पता हो जान, पता लग जाना चाहिए कि मैम वो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। तो आपका वन टू थ्री फोर चारों क्वाड्रेंट्स में एंगल की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करती है ये क्लियर होना चाहिए। अब मैं आगे बात करती हूँ कि हमें जब भी बियरिंग को रिप्रेजेंट करना है तो मेरे पास दो तरीके हैं उसको रिप्रेजेंट करने के। पहला है होल सर्कल बियरिंग, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम डब्ल्यूसीबी लिखेंगे, और दूसरा है क्वाड्रेंटल बियरिंग, जिसको हम क्यूबी की फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ होल सर्कल बियरिंग। सबसे पहले हम देखेंगे होल सर्कल बियरिंग। आपको इनका कन्वर्जन जो है वो बहुत अच्छे से आना चाहिए exam के लिए, ठीक है। तो होल सर्कल बियरिंग की कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको exam के लिए याद रखनी है, क्या क्या है होल सर्कल बियरिंग। देखिए होल सर्कल बियरिंग में जब भी आप एंगल रिप्रेजेंट करोगे तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली जो बात यहाँ पर ध्यान रखनी है कि हमेशा आपको नॉर्थ को रेफरेंस मानकर ही एंगल मेजर करना है। अभी हमने मैम चार क्वाड्रेंट्स दिखाए थे, अभी हमने चार क्वाड्रेंट्स दिखाए थे, इन चारों क्वाड्रेंट्स में डायरेक्शंस दिखाई थी। ये हमारा नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ईस्ट हो गया और वेस्ट हो गया। तो जब भी मैं एंगल मेजर करूंगी तो एंगल मेजर करने के लिए मुझे हमेशा रेफरेंस किसको मानना है, नॉर्थ को रेफरेंस मानना है। आगे बात करते हैं, देखिए नॉर्थ को रेफरेंस मानना है। दूसरी बात, जब भी मैं एंगल मेजर करूंगी, एंगल मेजर करने की जो डायरेक्शन है वो क्या रहेगी, जो डायरेक्शन है वो हमेशा क्लॉकवाइज रहेगी। जो एंगल मेजर करने की डायरेक्शन रहेगी वो हमेशा क्लॉकवाइज रहेगी। बस ये दो बातें हैं जो मुझे इसके बारे में ध्यान रखनी है। जैसे अच्छा आप बताती हूँ, और एक इंपॉर्टेंट और चीज कि एंगल इसमें 0 से 360 डिग्री के बीच में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब कुछ पॉइंट्स ध्यान से देखिएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको इस तरीके से अगर रिप्रेजेंट कर रही हूं कि for example whole circle bearing of line, whole circle bearing of line A B is 60 degree. तो ये ए बी की जो होल सर्कल बियरिंग अगर दी है 60 डिग्री, तो 60 कहां से दी है? क्या बोला मैंने, रेफरेंस किसको लेना है, नॉर्थ को लेना है, और डायरेक्शन जो मेजरमेंट की रहेगी वो क्लॉकवाइज रहेगी। और आपको अभी मैंने बताया था 0 से 90 डिग्री है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। तो मतलब मैम नॉर्थ को रेफरेंस मानो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर आपने 60 डिग्री बताया तो ये मेरी कहीं ना कहीं ए बी लाइन होगी। समझ में आया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी। सिमिलरली होल सर्कल बियरिंग की जगह अगर अकेला ऐसे लिखा है bearing of line BC, bearing of line BC is 120 degree, तो अब 120 लिखा है, आपको अगर इस फॉर्मेट में जब भी एंगल लिखा हुआ मिलेगा 60 डिग्री, 120, 200 डिग्री, तो वो होल सर्कल बियरिंग ही होगा। और सिंपल आपको बियरिंग लिखी हुई है 120 डिग्री, तो इसका मतलब क्या होगा मैम, 120 डिग्री कहाँ से लिया गया होगा? 120 डिग्री कहाँ से लिया गया होगा मैम? नॉर्थ से लेकर यहाँ तक जो टोटल एंगल है वो 120 डिग्री है। तो यहाँ पर जो लाइन बनेगी इसको हम बीसी नहीं बोल सकते हैं क्योंकि ये ए पॉइंट था, तो इसको हम बोल देते हैं यहाँ पर AC, whole circle bearing of line AC, ठीक है, 120 डिग्री। वैसे ही अगर तीसरे क्वाड्रेंट में कोई लाइन लाई कर रही होगी, सेम अगर तीसरे क्वाड्रेंट में कोई लाइन लाई कर रही होगी तो एंगल कहाँ से आएगा मैम? नॉर्थ को रेफरेंस मानकर ये टोटल एंगल आएगा। जैसे मैं बोल देती हूँ कि किसी लाइन की बेयरिंग 200 डिग्री है, तो आपने दिमाग में क्या पिक्चर बनानी है, 200 कहाँ से आया होगा मैम? नॉर्थ से आया होगा और पूरा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हुए यहाँ पर मेरा 200 डिग्री जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। सिमिलरली अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में वैल्यू लाई कर रही होगी तो 270 से ज्यादा होगा। अब फिर से देखो, आप बोलेंगे कि मैम नॉर्थ के पास तो इस डायरेक्शन में भी लाई कर रहा है, अगर मैं नॉर्थ से एंगल मेजर करूं तो ये भी तो ले सकता हूं, लेकिन वो गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? अगर मैं बोल रही हूँ नॉर्थ से एंगल 60 डिग्री, तो आप बोलेंगे मैम यहाँ के डायरेक्शन में 60 बना दो, क्यों गलत हो जाएगा? <clears throat> इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि डायरेक्शन हमारी क्या है, क्योंकि डायरेक्शन हमें क्लॉकवाइज कंसीडर करनी है और क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब मुझे ये टोटल एंगल ही यहाँ पर मेजर करना पड़ेगा। तो इसीलिए आपको अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में वैल्यू जाती है तो 270 से 360 के बीच में कोई भी वैल्यू हमारी लाई कर सकती है लाइन की। तो होल सर्कल बियरिंग के बारे में बस ये सारे पॉइंट्स याद रखने हैं जो मैंने इस स्लाइड में आपको मेंशन करके बताए। अब मैं बात करूंगी आपके साथ यहाँ पर क्वाड्रेंटल बियरिंग की, फिर आपको इनकी कन्वर्जन आनी चाहिए, ठीक है। फिर हम बात करते हैं दूसरी कि यहाँ पर क्वाड्रेंटल बियरिंग इसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है और कैसे ये होल सर्कल बियरिंग से अलग है। क्वाड्रेंटल बियरिंग को आप क्यू बी से रिप्रेजेंट कर सकते हो, शॉर्ट फॉर्म में इसे क्यू बी लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो सेम वैसे ही सबसे पहले तो चार क्वाड्रेंट्स बना लेते हैं, चार क्वाड्रेंट्स बना लिए, डायरेक्शंस दिखा दी, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। अब पिछले केस में क्या था, सिर्फ नॉर्थ को ही रेफरेंस मानकर चलते थे। यहां पर आप north and south, north and नहीं लिखते हैं और लिख देते हैं, नॉर्थ और साउथ दोनों में से किसी को भी रेफरेंस मानकर एंगल मेजर कर सकते हो। दूसरी बात, डायरेक्शन अगर मेजरमेंट की मैं यहाँ पर बात करूं तो डायरेक्शन मेजरमेंट की क्या रहेगी, यहाँ पर क्लॉकवाइज भी हो सकती है और एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकती है। तो पिछले केस में सिर्फ हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही एंगल मेजर कर रहे थे, यहाँ पर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों ही डायरेक्शन में एंगल मेजर हो सकता है। अब पिछले केस में एंगल कहाँ से कहाँ तक हम रिप्रेजेंट कर पा रहे थे, 0 से 360 के बीच में। अब यहाँ पर एक क्वाड्रेंट में मैक्सिमम और मिनिमम एंगल कितना वेरी करता है, एक क्वाड्रेंट मतलब ये वाला पोर्शन 1/4 पार्ट, तो यहाँ पर मैम 0 से 90 के बीच में ही रहेगी हमेशा वैल्यू। इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका हमारा थोड़ा सा अलग होता है और जल्दी से देख लीजिए कि वो क्या होता है। जैसे मैं मान ली, मा, मैंने मान लिया कि ये मेरी एक सर्वे लाइन है और ये सर्वे लाइन है मेरी ए बी, ठीक है। मान लीजिए ये सर्वे लाइन है और ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। नॉर्थ को रेफरेंस मानकर मैंने यहाँ पर एक थीटा वन एंगल मेजर किया था। अगर ये सर्वे लाइन ए बी है, ये नॉर्थ के ज्यादा नियर है या साउथ के ज्यादा नियर है, जल्दी से बता दीजिए। अगर ये लाइन ए बी हमने यहाँ पर जो ड्रॉ करी है ये नॉर्थ के ज्यादा नजदीक है या साउथ के ज्यादा नजदीक है? नॉर्थ के ज्यादा नजदीक है तो मैंने नॉर्थ को रेफरेंस माना, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्शन क्लॉकवाइज भी चल सकती है और एंटी क्लॉकवाइज भी चल सकती है। अब एंगल को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, किसको रेफरेंस माना है आपने इस केस में? मैम आपने यहाँ पर नॉर्थ को रेफरेंस माना है, आपने डायरेक्शन क्लॉकवाइज लेकर एंगल जो मेजर किया वो कितना था, थीटा वन, और डायरेक्शन, डायरेक्शन कौन सी थी, ईस्ट वाली, ईस्ट वाली साइड, तो नॉर्थ थीटा वन ईस्ट। ऐसे हम क्या रिप्रेजेंट कर सकते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो भी एंगल लाई करेगा, क्योंकि नॉर्थ के पास था, जितना एंगल मेजर किया वो थीटा और डायरेक्शन क्या थी, ईस्ट। सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं, आप मुझे बताएंगे, अगर मैं आपसे पूछूं ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में जो एंगल मैंने मेजर किया वो थीटा टू था, तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे? तीसरे क्वाड्रेंट में अगर लाइन लाई कर रही है तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे, जल्दी से बताइए, बताइए जरा कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। हाँ, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मैम साउथ जो है ये लाइन साउथ के ज्यादा नियर है, तो पहले साउथ लिख दिया, फिर डायरेक्शन लिख दी थीटा टू, फिर उसके बाद हमने लिख दिया वेस्ट, तो साउथ थीटा टू वेस्ट क्या बन जाएगा, साउथ थीटा टू वेस्ट, है ना, साउथ थीटा वेस्ट। अच्छा, ये आ गया हमारा थर्ड क्वाड्रेंट के लिए। फोर्थ क्वाड्रेंट में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर लाइन है वो कैसे लिखेंगे? अब देखो फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए मुझे पूरा घूम के नहीं आना, क्योंकि नॉर्थ को रेफरेंस मानना है और डायरेक्शन ऑफ मेजरमेंट क्लॉकवाइज भी हो सकती है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकती है। तो मैं यहाँ पर क्या बोलूंगी कि ये जो एंगल है, मैं मान लीजिए ये वाला एंगल थीटा थ्री है, तो आप इसको लिख सकते हो नॉर्थ थीटा थ्री और वेस्ट, नॉर्थ थीटा थ्री और वेस्ट। सिमिलरली अगर हमारी लाइन तीसरे क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करती है, तो सेकेंड का मतलब है वो साउथ के ज्यादा पास है। आप इस एंगल को अगर थीटा फोर मान लेते हो तो ये बन जाएगा साउथ थीटा फॉर ईस्ट। तो आपको चारों क्वाड्रेंट्स में वैल्यू किस तरीके से रिप्रेजेंट करनी है उसको हम इस तरीके से बता सकते हैं, ठीक है। अब इसी सेम क्वाड्रेंटल बियरिंग को, इसी क्वाड्रेंटल बियरिंग को हम क्या बोलते हैं, इसी क्वाड्रेंटल बियरिंग को रिड्यूस्ड बियरिंग भी बोलते हैं। तो अगर बोला कहीं पर calculate the reduced bearing of line, तो रिड्यूस <coughs> बियरिंग का मतलब क्या होगा, आपको क्या रिप्रेजेंट करना है, आप लाइन के एंगल को क्वाड्रेंटल बियरिंग में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। वेरी गुड, अगर आज भी क्लियर हो गया तो भी बहुत अच्छा है क्योंकि पेपर में जाने से पहले क्लियर हो गया, ठीक है। अब चलिए एक दो एग्जाम्पल जल्दी से मुझे बताइए जरा सॉल्व करके कि अगर मैं बोलती हूँ कि बियरिंग ऑफ अ लाइन, अब मैं पूरा ना लिखकर सीधा एंगल लिखूंगी, if bearing of a line is 120 degree, तो इसको कन्वर्ट करिए जरा क्वाड्रेंटल बियरिंग में। बस दो चार एग्जाम्पल आप करेंगे, फिर हम आगे न्यूमेरिकल में इसको अप्लाई करके सीखेंगे। तो बताइए अगर bearing of a line is 120 degree, 120 degree है, आज क्लियर हो गया ना, अभी गलती नहीं होगी आशुतोष अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। 90 के लिए बता देती हूँ, टेंशन ना लीजिए। तो बताइए अब देखो 120 डिग्री है, अगर 120 डिग्री है तो लाइन कहाँ लाई कर रही होगी, जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा होगा उसे हो सकता है इस डायग्राम को बनाना पड़े, जिसकी प्रैक्टिस है उसे ये पहले से क्लियर हो जाएगा अच्छे से, मतलब कोई, कोई आपको फॉर्मूला भी नहीं याद रखना है यहाँ पर। 120 डिग्री का मतलब क्या हुआ देखो जरा, जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं नॉर्थ को रेफरेंस माना और ये टोटल एंगल यहाँ पर कितना दिया है 120 डिग्री। ऐसे बना लोगे आप, लाइन कहाँ लाई कर रही है, 120 की लाइन बना ली सबने। उसके बाद देखा ये वाली जो लाइन है ये साउथ के ज़्यादा नज़दीक है तो पहले साउथ लिख लिया, किस डायरेक्शन में है तो ईस्ट में है, हो सकता है कोई ऑप्शन मिल जाए जो सीधा साउथ थीटा ईस्ट का हो। अब मुझे क्या कैलकुलेट करना है, मुझे कैलकुलेट करना है ये वाला एंगल यहाँ पर थीटा किसके बराबर होगा। अब मैम ये वाला थीटा कैसे निकाल सकती हूँ, ध्यान से देखना जरा। मैम ये पूरा एंगल यहाँ से यहाँ तक कितना था 180 डिग्री। अगर मैं 180 डिग्री में से 120 डिग्री को माइनस कर देती हूँ तो मुझे थीटा मिल जाएगा। 180 डिग्री में से 120 डिग्री को माइनस कर देती हूँ तो मैं यहाँ पर क्या एंगल लिख सकती हूँ, साउथ 60 डिग्री ईस्ट। क्या लिख सकती हूँ, साउथ 60 डिग्री ईस्ट। तो ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, कन्वर्जन कर सकते हैं। ये तो था कि अगर आपको होल सर्कल बियरिंग की फॉर्म में क्वेश्चन दिया है और मुझे इसको क्वाड्रेंटल बियरिंग में कन्वर्ट करना है, लेकिन अगर दूसरा केस इसका ऑपोजिट है, आपको बोला है north 30 degree west, north 30 degree west को कन्वर्ट करो होल सर्कल बियरिंग में, क्या कन्वर्ट कर सकते हो, नॉर्थ 30 डिग्री वेस्ट को कन्वर्ट करो होल सर्कल बियरिंग में। जल्दी से बता देंगे कि इसका आंसर क्या बनना चाहिए, इसका आंसर क्या बनना चाहिए नॉर्थ 30 डिग्री वेस्ट के लिए, बोला बताइए।
तो यहाँ डायरेक्शन सारे लिख देते हैं, नॉर्थ साउथ, ये आ गया ईस्ट और ये आ गया हमारा वेस्ट। यस, तो ये बन जाएगा 330 डिग्री। नॉर्थ 30 डिग्री वेस्ट का मतलब क्या हुआ मैम, अगर डायग्राम दिखाएंगे तो ये नॉर्थ आ गया, 30 डिग्री आ गया और डायरेक्शन क्या आ गई हमारी, वेस्ट आ गई। अगर आप इसको होल सर्कल बियरिंग में कन्वर्ट करना चाहते हो तो क्या करना होगा, नॉर्थ से आना पड़ेगा पूरा क्लॉकवाइज घूमकर, तो आपको ये एंगल निकालना है। और मैम हम लोग जानते हैं कि अगर हम पूरा एंगल देखें नॉर्थ से लेकर ये वापस पूरा सर्कल जो बनेगा ये तो पूरा 360 डिग्री है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा 360 डिग्री माइनस 30 डिग्री, तो मेरे पास ये वैल्यू सीधी कितनी आ जाएगी 330 डिग्री। तो हम ऐसे क्या कर सकते हैं, इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर मेरे पास एंगल 90 डिग्री होता है, अगर मेरे पास एंगल 90 डिग्री होता है तो ये 90 डिग्री का मतलब क्या है कि मेरी जो सर्वे लाइन है वो यहाँ पर लाई कर रही होगी। 90 डिग्री का मतलब क्या है, ये ए बी जो होगी ये मेरी सर्वे लाइन होगी। अब 90 डिग्री क्या है मेरा quadrantal bearing, sorry whole circle bearing. मुझे कन्वर्ट किस में करना है, क्वाड्रेंटल बियरिंग में। तो कैसे कन्वर्ट कर सकती हूँ, अब 90 डिग्री का मतलब मैम ये ए बी लाइन ये नॉर्थ के ज्यादा नियर है या साउथ के ज्यादा नियर है, बताना जरा। ये नॉर्थ के ज्यादा नियर है या साउथ के ज्यादा नियर है? तो आप क्या करोगे मैम, ये तो दोनों के बराबर ही पास है, तो मैं इसको नॉर्थ 90 डिग्री ईस्ट भी लिख सकती हूँ और साउथ 90 डिग्री ईस्ट भी लिख सकती हूँ, दोनों ही गलत नहीं होंगे क्योंकि ये दोनों के बराबर ही है, दोन-, दोनों से बराबर पास है। Kanhaiya Kumar anti clockwise direction सिर्फ क्वाड्रेंटल बियरिंग में लेंगे, स्टार्टिंग में ही बता दिया था ना, आप बोल रहे एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज सिर्फ क्वाड्रेंटल में लेंगे, होल सर्कल बियरिंग में आपको सिर्फ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है, ठीक है। तो ये दोनों बराबर होंगे, आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो क्योंकि ये लाइन जो है बिल्कुल कहाँ पर आ रही है, ये ब-, लाइन आपको बिल्कुल सेम, अ, दोनों नॉर्थ से और साउथ से दोनों से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है, ठीक है, दोनों से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है। क्लियर हो गया सबको? कन्वर्जन को अभी हम और सीखेंगे क्योंकि अभी हमने और भी कुछ न्यूमेरिकल्स जो हैं वो यहाँ से इससे रिलेटेड करने हैं। चलिए, तो मुझे लगता है थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया आपको लग गया होगा कि क्या होता है, कैसे कन्वर्जन करते हैं। थोड़ी बहुत प्रैक्टिस अपने एंड से करिएगा। होल सर्कल बियरिंग को क्वाड्रेंटल में कन्वर्ट कीजिएगा और क्वाड्रेंटल को होल सर्कल बियरिंग में कन्वर्ट कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, अब बात करते हैं हमारा जो मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन क्या होता है। अब बात करते हैं मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन। किसी स्टैंडर्ड बुक में ये 90 ईस्ट नहीं लिखा है अनिर्बन, इसलिए मैं वो डेटा यहाँ पर नहीं बता रही हूँ जहाँ पर बाद में जाकर कोई प्रॉब्लम हो। तो अगर आप कोई स्टैंडर्ड कोई रेफरेंस बुक रेफर कर रहे हो तो उसमें जो चीज़ लिखी होती है मैं वही बता रही हूँ अभी, ठीक है। चलिए, तो अब बात करते हैं मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन। मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन क्या होता है, उसको डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं। अब डिक्लाइनेशन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, अभी तक आपको पता चल गया कि हॉरिजॉन्टल एंगल क्या है, हम कौन सा एंगल मेजर कर रहे हैं। भाई एक रेफरेंस लाइन है, एक रेफरेंस लाइन है, उस रेफरेंस लाइन के विद रिस्पेक्ट टू किसी भी एक डायरेक्शन में किसी एक लाइन के लिए जो आपने एंगल मेजर किया है वो हम उसे true bearing, magnetic bearing, grid bearing या आर्बिट्रेरी बियरिंग बोल देते हैं। उस बियरिंग को हम अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे कि हमारा होल सर्कल बियरिंग हो गया या फिर हमारा क्वाड्रेंटल बियरिंग हो गया। अब दोनों में कन्वर्जन कैसे करनी है वो हमने सीख लिया। अब बात करते हैं, अभी हमने थोड़ी देर पहले मेरिडियन के बारे में समझा, अभी हमने थोड़ी देर पहले मेरिडियन के बारे में समझा, तो वापस से एक छोटा सा पॉइंट। अब हमें एंगल की सारी बातें क्लियर है, अब हमें एंगल की सारी बातें क्लियर है, तो मैं यहाँ पर हमेशा इस वर्टिकल लाइन से ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ही दिखाऊँगी, ठीक है, हमेशा। अभी आगे जितने भी एग्जाम्पल्स हम करेंगे। अब देखो, अब जो हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ है वो आपका हमेशा सेम नहीं रहता। अर्थ जिस एक्सिस के अबाउट घूम रही है वो तो सेम रहेगी, मतलब ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ की जो पोजीशन है वो तो सेम रहेगी, लेकिन अर्थ की magnetic field time to time, place to place vary करती रहती है। अब अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड वेरी क्यों करती है? क्योंकि अर्थ अपनी एक्सिस के अबाउट भी घूम रही है, अर्थ सन के अराउंड भी घूम रही है और उस पर बहुत सारी अलग-अलग फोर्सेस है। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि अर्थ की अगर हम लोग बात करें, उसकी मैग्नेटिक फील्ड आज कुछ और है जहां पर मैं अभी हूँ, और हो सकता है कल उसकी मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर चेंज हो जाए, तो वो टाइम टू टाइम वेरी करती रहती है। और अगर अर्थ की magnetic field time to time vary करेगी तो मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की डायरेक्शन भी हमेशा क्या करती रहेगी, वेरी करती रहेगी, सेम नहीं रहेगी। तो इसीलिए अगर मैं पहला केस ये मानूं कि हमारे अर्थ का जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, अगर मैं पहला केस ये मानूं कि अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ वाली लाइन, ये देखिए ये क्या शो कर रही हूँ, मैग्नेटिक नॉर्थ और ये मैग्नेटिक साउथ, कि इसकी डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन क्योंकि टाइम टू टाइम वेरी कर सकती है, पहले केस में मैंने क्या मान लिया, इसकी डायरेक्शन किस तरफ है, टुवर्ड वेस्ट है। तो अर्थ का जो एक्चुअल नॉर्थ था, जो ट्रू मेरिडियन था, और अर्थ का जो मैग्नेटिक मेरिडियन है, इनके बीच में, इनके बीच में जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनेगा, इस हॉरिजॉन्टल एंगल को क्या बोलते हैं, डिक्लाइनेशन। इनके बीच में जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनेगा, इस एंगल को क्या बोलते हैं, डिक्लाइनेशन। अब ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ कितने एंगल पर डिक्लाइन हुआ या कितने किस डायरेक्शन में आया, मैम टुवर्ड वेस्ट डायरेक्शन में आया डेल्टा एंगल के साथ, तो इसे हमने क्या बोल दिया, इसे हमने बोल दिया वेस्टर्न डिक्लाइनेशन, क्योंकि वेस्ट की तरफ डिक्लाइन हो रहा है तो इसका नाम क्या पड़ गया, वेस्टर्न डिक्लाइनेशन। और आप इसको कैसे रिप्रेजेंट कर दोगे, डेल्टा डब्ल्यू से रिप्रेजेंट कर दोगे। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर बात करूं ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ ईस्ट की तरफ बेंड हो जाए, मैग्नेटिक नॉर्थ ईस्ट की तरफ आ जाए, कितने एंगल से मैम? डेल्टा एंगल से। लेकिन क्योंकि ईस्ट की तरफ आ रहा है तो मैं इसको रिप्रेजेंट कैसे कर दूंगी? डेल्टा ई से। तो डेल्टा ई क्या बता रहा है हमें? डेल्टा ई हमें यहाँ पर बता रहा है ईस्टर्न डिक्लाइनेशन। डेल्टा ई मुझे क्या बता रहा है? ईस्टर्न डिक्लाइनेशन, और डेल ई से मैंने इसको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। अब इसके रिगार्डिंग कोई फॉर्मूला हम याद नहीं करेंगे, हम डायग्राम बना के ही क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, अगर मैं आपको बोलती हूँ कि बियरिंग ऑफ अ लाइन, एक लाइन मैंने यहाँ पर मान ली और इस केस में भी लाइन मान ली, किस किस क्वाड्रेंट में मानी है? देखो लाइन फर्स्ट क्वाड्रेंट में है क्या ये? ये जो पिंक कलर से लाइन मैंने रिप्रेजेंट करी ए बी, यहाँ पर भी लाइन रिप्रेजेंट करी ए बी, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रही है। अब मैंने क्या बोला कि ट्रू नॉर्थ से सर्वे लाइन का जो एंगल होता है उसे ट्रू बियरिंग बोलते हैं। यस और नो जल्दी से बताओ। ट्रू नॉर्थ को रेफरेंस मानकर इस पिंक वाली लाइन तक जो एंगल बनेगा वो ट्रू बियरिंग होगा, और इस मैग्नेटिक नॉर्थ वाली लाइन को रेफरेंस मानकर जो लाइन का एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, उसे क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक बियरिंग। इस वाले केस में आ जाइए जरा, व्हाइट वाली लाइन जो मैग्नेटिक नॉर्थ है उसे रेफरेंस मानकर जो एंगल बनेगा वो मैग्नेटिक बियरिंग बनेगा, और मैम ट्रू नॉर्थ से जो लाइन का एंगल बनेगा वो ट्रू बियरिंग बनेगा। अगर मुझे इस केस में और इस केस में मैं आपसे पूछूं कि क्या आप यहाँ पर ट्रू बियरिंग की वैल्यू कैसे निकालेंगे वो बता सकते हो? आपको क्या दिया है? ट्रू बियरिंग निकालना है, मैग्नेटिक बियरिंग गिवन है और आपको डिक्लाइनेशन गिवन है। अब हम इन तीन टर्म से रिलेटेड चीजों के बारे में समझने वाले हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं क्या इस केस में आप मुझे बता सकते हो कि हम लोग ट्रू बियरिंग कैसे कैलकुलेट करेंगे, कि हम ट्रू बियरिंग की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो आप बोलेंगे कि मैग्नेटिक बियरिंग में डिक्लाइनेशन को ऐड कर दो। वेरी गुड, सही बता रहे हैं, बाकी लोगों को समझ आ रहा है जो नहीं आंसर कर रहे हो। तो हम दोनों को ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पर क्या बोल सकती हूँ कि मुझे मैग्नेटिक बियरिंग में ईस्टर्न डिक्लाइनेशन को क्या करना है, ऐड कर देना है, ट्रू बियरिंग आ गया। इस वाले सेम केस में अगर मुझे ट्रू बियरिंग निकालना है तो मैंने कैसे निकाला मैम, यहाँ पर आपको ये मैग्नेटिक बियरिंग में सॉरी ट्रू बियरिंग निकालना है, मैग्नेटिक बियरिंग में क्या किया, वेस्टर्न डिक्लाइनेशन को माइनस कर दिया, मैग्नेटिक बियरिंग में वेस्टर्न डिक्लाइनेशन को माइनस कर दिया, तो इसको इस तरीके से निकाल लिया। तो जैसा अगर मैंने अभी डायग्राम बनाया है, exam में आप वैसे डायग्राम बना लेते हो तो आपका कोई भी क्वेश्चन कभी गलत हो ही नहीं सकता। आपको डिक्लाइनेशन दिया होगा, ट्रू बियरिंग दिया होगा, मैग्नेटिक निकालना होगा, या कोई भी दो, इन तीन में से एनी टू, इन तीन में से कोई भी दो वैल्यूज आपको गिवन होनी चाहिए। अगर कोई भी दो वैल्यूज गिवन होगी तभी हम तीसरी वैल्यू निकाल पाएंगे। कोई भी दो मतलब ये दो दिए हैं तीसरा निकालना है, ब-, ये दो दिए हैं इसको निकालना है, या फिर इन दोनों को दिया है मैग्नेटिक निकालना है। तो कोई भी दो वैल्यूज हमेशा हमारे पास होनी चाहिए, तभी हम ये वैल्यू, अ, एंगल की या ट्रू बियरिंग की या मैग्नेटिक की निकाल पाएंगे। और जो बोल रहे हैं नहीं समझे, इसमें तो हमने कुछ भी नहीं किया। आप अगर डायग्राम देखेंगे तो मैंने ये पूछा कि अगर ये मुझे कैलकुलेट करना है तो इस पूरे एंगल में से इस छोटे एंगल को माइनस कर देंगे, मैग्नेटिक बियरिंग में से डिक्लाइनेशन को माइनस कर देंगे। इसमें मैंने बोला कि बताओ ये वाला एंगल कैसे निकालोगे, अगर बाकी दो चीजें पता है तो ये पूरा एंगल कैसे निकालोगे। मैं मैग्नेटिक बियरिंग में डिक्लाइनेशन का सम कर दो, दोनों को ऐड कर दो तो आप निकाल सकते हो। बस इतनी सी बात बताई मैंने, रोशन यादव, ठीक है। <clears throat> अब देखो ये तो बात आ गई, इसी के साथ साथ यहाँ पर कई बार आपसे ऑब्जेक्टिव में ये चीज पूछी जाती है कि किस डिक्लाइनेशन को पॉजिटिव बोलते हैं किसको नेगेटिव। तो ईस्टर्न डिक्लाइनेशन को पॉजिटिव डिक्लाइनेशन भी बोला जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें हमेशा प्लस ही करना है, तो इसको पॉजिटिव डिक्लाइनेशन बोलते हैं। याद कैसे रखोगे, जब आप मैथ्स में एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बनाते हो तो इस तरफ प्लस एक्स लिखते हो या नेगेटिव वैल्यू लिखते हो, तो ईस्ट की तरफ अगर डिक्लाइनेशन आई तो आप उसको पॉजिटिव डिक्लाइनेशन बोल देना, और अगर वेस्ट की तरफ आई तो उसको हम क्या बोल देते हैं, नेगेटिव डिक्लाइनेशन। तो पूछ लेते हैं कई बार ईस्टर्न डिक्लाइनेशन पॉजिटिव होगा या वेस्टर्न डिक्लाइनेशन पॉजिटिव होगा, तो वन मार्क के लिए आपको इस बात का भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तो हो गया, ट्रू बियरिंग दिया है, मैग्नेटिक बियरिंग दिया है, उससे हमें डिक्लाइनेशन कैसे निकालना है, इसकी क्वेश्चंस पर जा रहे हैं, अभी टेंशन ना लीजिए। अब हमारे पास बात आती है कि आइसोगोनिक लाइन और agonic line, these are very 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 important for your state exams और SSC JE exam. अब मुझे पता चल गया कि डिक्लाइनेशन क्या होता है। आप मुझे एक बात बताइए, क्या डिक्लाइनेशन हमेशा सेम रहेगा? क्या ये डिक्लाइनेशन हमेशा सेम रहेगा? क्लॉकवाइज सिर्फ होल सर्कल बियरिंग को लेते हैं दीपाली शर्मा, क्वाड्रेंटल बियरिंग लूंगी तो एंटी क्लॉकवाइज चल सकते हैं। जब मुझे डिक्लाइनेशन के लिए एंगल निकालना है तो वो एंगल हॉरिजॉन्टल होना चाहिए ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच में, सिर्फ उसके लिए डायरेक्शन नहीं है। डिक्लाइनेशन के लिए ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का एंगल क्या होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल। क्लियर है आपको दीपाली शर्मा, क्या बताया मैंने? <clears throat> इसके अलावा जो मैं बाकी बियरिंग यहाँ पर अभी लिख रही थी, जो पीछे एग्जाम्पल में, वो सारी होल सर्कल बियरिंग लिख रही थी, तो वो क्वाड्रेंटल बियरिंग लिखूंगी तो वो एंटी क्लॉकवाइज जाएगी। अब बात करते हैं, क्योंकि डिक्लाइनेशन हमारी हमेशा सेम नहीं रहेगी। आप बोलेंगे क्यों सेम नहीं रहेगी? इसलिए सेम नहीं रहेगी क्योंकि डिक्लाइनेशन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का एंगल। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था भाई मैग्नेटिक नॉर्थ की जो पोजीशन है, मैग्नेटिक नॉर्थ की पोजीशन तो चेंज करती रहती है टाइम के साथ साथ। तो अगर मैग्नेटिक नॉर्थ यहाँ से इधर शिफ्ट हो गया तो डेल चेंज हो गया। मैग्नेटिक नॉर्थ अगर मैम यहाँ से थोड़ा सा भी इधर की तरफ शिफ्ट हो गया तो डेल चेंज हो जाएगा। तो मैग्नेटिक नॉर्थ जैसे जैसे चेंज होता गया तो डिक्लाइनेशन चेंज होती जाएगी। तो यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस लिखी हुई है, एक आइसोगोनिक लाइंस क्या होती है और एगोनिक लाइंस क्या होती है। तो अगर मैं ये अर्थ सरफेस बनाऊं, अर्थ सरफेस बनाऊं, अर्थ सरफेस पर किसी पर्टिकुलर टाइम पर, किसी पर्टिकुलर टाइम पर point A, point B, point C, कुछ ऐसे पॉइंट्स थे, मैंने क्या निकाला, थर्ड क्वाड्रेंट के लिए क्वेश्चन करेंगे, टेंशन ना लीजिए कमल ज्योति दास, अभी हमने सवाल करना है। इस डेफिनेशन को पढ़ने के बाद, इस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद कुछ क्वेश्चंस करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगी चीज, ठीक है। अब देखिए, सेम जहां पर किसी सेम टाइम पर ए पॉइंट डिक्लाइनेशन जितनी ए पे थी उतनी ही डिक्लाइनेशन बी पर थी, उतनी ही डिक्लाइनेशन सी पर थी। और ये हो सकता है डिक्लाइनेशन 30 हो, ये 5 निकल कर आए, ये 10 आए, जितनी भी वैल्यू आए, इन तीनों पॉइंट्स पर जब डिक्लाइनेशन सेम है तो इन तीनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली line, so line passing through the points on earth surface जहां पर डिक्लाइनेशन सेम है उसको क्या बोला जाता है, आइसोगोनिक लाइन। क्लियर है आइसोगोनिक लाइन क्या होता है? आइसोगोनिक लाइन का मतलब क्या होगा, पूरे अर्थ सरफेस पे वो सारे पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन जहां डिक्लाइनेशन सेम है। अब यहां पर डिक्लाइनेशन सेम है तो वो ज्वाइन करने वाली लाइन आइसोगोनिक हो गई। अब, अब मैम ऐसा भी हो सकता है कि इस अर्थ सरफेस पर जहां हमारा ट्रू नॉर्थ था और जहां हमारा ट्रू साउथ था उसको ज्वाइन करने वाली ये लाइन बन रही है। ऐसे ही इनफाइनाइट बहुत सारी लाइंस बन रही है। अगर अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ भी कोइंसाइड कर गया ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ से, मतलब डिक्लाइनेशन कितनी हो गई, डिक्लाइनेशन कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो अगर हमारा डिक्लाइनेशन जीरो हो जाए और जीरो डिक्लाइनेशन वाले पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन को क्या बोला जाता है, एगोनिक लाइन। तो अर्थ सरफेस पर जहां पर भी डिक्लाइनेशन जीरो होगा उनको ज्वाइन करने वाली लाइन हो जाएगी एगोनिक। तो बड़े सारे एग्जाम्स में ये पूछा गया है और पूछा जाता है आइसोगोनिक और एगोनिक लाइंस में क्या डिफरेंस होता है। तो याद रखिएगा डिक्लाइनेशन जीरो है तो वो हमारी एगोनिक लाइंस है। बिल्कुल सही बताया मयंक, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो आप।
ठीक है। अब डिक्लाइनेशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करते हैं, फिर मैं आपको एक और प्रॉब्लम यहाँ पर आती है जो exam में वो समझाऊँगी। ओके, अब पहले तो एक सवाल मैंने यहाँ पर लगा रखा है जो किसी को डाउट था कि अगर सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो कैसे करना है। मुझे लगता है कि कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके वो ज़्यादा अच्छे से आप लोगों को क्लियर होगा। तो एक एक करके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जिनको सॉल्व मतलब जिनको आइडिया है, क्लियर है, तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। जिनको नहीं समझ में आया है तो जब मैं अभी एक्सप्लेन करूँगी तो थोड़ा वेट करके सुन लेना कि कैसे करना है। चलिए इसका आंसर बताएँगे। ये क्वेश्चन आया है SSC JE 2005 में और सिंपल सा सवाल है। अभी अभी हमने पढ़ा है कि मैग्नेटिक बेयरिंग और डिक्लाइनेशन अगर हमें दिया हो तो हम ट्रू बेयरिंग कैसे निकाल सकते हैं अगर मुझे डायग्राम बनाना आता हो। अगर डायग्राम बनाना मैं सीख लूँ अभी तो हम देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। देखिए जरा क्या किया मैंने सबसे पहले। देखो आप जो नया नया भी सीख रहे हो, जो बात मैं यहाँ पर बताऊँगी उस बात का ध्यान रखना, पेपर में कभी भी गलती नहीं होगी, ठीक है। मैंने ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ दिखा दिए। अब आपको क्या बोला है, गिवन क्या है, magnetic bearing of a line A B is 132 degree 45 minute, 132 degree 45 minute ये दिया है मैग्नेटिक बियरिंग। और आपको डिक्लाइनेशन, अगर क्वेश्चन में डिक्लाइनेशन दिया है तो पहला काम करो, जिस डायरेक्शन में डिक्लाइनेशन दिया है सबसे पहले मैग्नेटिक नॉर्थ वहाँ बना दो। तो उसने बोला है कि declination is 10 degree 20 minutes west. तो मैंने पहला काम क्या किया भाई, मैग्नेटिक नॉर्थ को वेस्ट की तरफ दिखा दिया, ठीक है। अब पहला काम डिक्लाइनेशन बना के मेरे को पता चल गया मैग्नेटिक नॉर्थ कहाँ होना चाहिए, और ये 10 डिग्री 20 मिनट मैंने यहाँ पर शो कर दिया। अब जो मुझे बियरिंग दी है, जो एंगल दिया है, मुझे देखना है वो कहाँ से लेना है, मैं मैग्नेटिक नॉर्थ से लेना है। कितना है, 132। कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा अगर 132 है तो मैम यहाँ पर 180 डिग्री होती है वैल्यू, तो 132 का मतलब है ये जाने वाला है मेरा मैग्नेटिक नॉर्थ से लेकर टोटल एंगल 132 डिग्री 45 मिनट्स, ये पूरा एंगल। अब इस डायग्राम को देख के मुझे ये बताओ, क्या आप ट्रू नॉर्थ से, क्या आप ट्रू नॉर्थ से इस सर्वे लाइन का एंगल निकालने के लिए 132 45 में 10 डिग्री 20 मिनट को प्लस करोगे या माइनस करोगे? देखिए आपको ये जो पीडीएफ है ये आप पीडब्ल्यू ऐप पे जाना, engineers wallah चैनल सेलेक्ट करना, engineers wallah में AE JE कैटेगरी, आप AE JE कैटेगरी में आपको मिलेगा और वहाँ SSC JE crash course select करना, सारे लेक्चर्स भी मिल जाएँगे, उनका पीडीएफ भी मिल जाएगा। नहीं तो आप मेरे साथ टेलीग्राम पर कनेक्ट हो सकते हो, सिमरन मैम पीडब्ल्यू लिखोगे तो कोई ना कोई वहाँ पीडीएफ शेयर कर देता है। <clears throat> बताइए, तो अब आपको प्लस करना है या माइनस? मैम यहाँ पर टोटल वैल्यू 132 डिग्री 45 मिनट्स यहाँ से लेकर यहाँ तक है, आपको वैल्यू निकालनी है ये बाहर वाली ट्रू बियरिंग की, तो ट्रू बियरिंग किसके बराबर होगा, 132 डिग्री 45 मिनट्स माइनस 10 डिग्री 20 मिनट। तो मेरे पास आंसर क्या आएगा, मेरे पास आंसर आएगा ऑप्शन बी बता रहे हैं वेस्ट की तरफ से। ऐसा मत याद रखिएगा कि प्लस होगा। अब लव कुमार प्लस कैसे होगा, मैं पूछ क्या रही हूँ, मुझे ये 132 ये वाला एंगल दिया है, ट्रू बियरिंग जो है वो इसके बाहर वाला एंगल है, ट्रू बियरिंग इसके बाहर, तो आपको इनको माइनस करना है 132 डिग्री 45 मिनट। अब माइनस भी गलत कर रहे हो क्या, 10 डिग्री 20 मिनट, 5 ये आ जाएगा, 2 ये आ जाएगा, तो 25 मिनट देख लो, तो ये तो नहीं हो सकता। और डी कैसे बना दिया आपने जब ये 30 यहाँ पर आएगा ही नहीं, तो ये 122 degree 25 minute is your correct answer. और बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन ए सही बताया। समझ में आया क्या किया मैंने? मैंने सबसे पहले डिक्लाइनेशन बना दी किस डायरेक्शन में है, और उसके बाद अपना एंगल रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने अपना <clears throat> एंगल रिप्रेजेंट कर दिया। आगे बात करते हैं जरा, आगे बात करते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए जरा, इस क्वेश्चन को देखिए। Calculate the true bearing of a line if magnetic bearing of line. जिसे आता है सॉल्व करेंगे, जिसे नहीं आता है जब मैं एक्सप्लेन करूंगी तो ध्यान से सुनना है, ठीक है। चलो आ, लव कुमार, शायद हो सकता है आपने पिछला क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा कि हमें गिवन क्या है और निकालना क्या है, तो गलती हुई। इस सवाल को कोशिश कीजिए सॉल्व करने की, जिन लोगों ने पहले टॉपिक पढ़ रखा है, जिसने नहीं पढ़ा अभी देखना, मैं जब बताऊंगी तो उसी तरीके से सॉल्व करना। <clears throat> कुछ लोग आंसर बी बता रहे हैं, कुछ लोग आंसर डी, सी, मतलब कंफ्यूजन है। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन निकल कर आता है तो इसका मतलब चारों तरफ कंफ्यूजन फैली है इस सवाल के लिए, है ना। आप देखिए जरा क्या करना है मुझे। इसने बोला है डिक्लाइनेशन है, इस तरीके के सवाल को करने का तरीका समझना है आपको, ठीक है। अब इसके बाद जब कोई ऐसा सवाल आएगा आप इस तरीके से करोगे जो मैं बता रही हूँ तो गलती नहीं होगी। पहली चीज मैंने क्या देखी, डिक्लाइनेशन दी है 5 डिग्री ईस्ट की तरफ, तो ये तो मैं हमेशा फिक्स कर देती हूँ कि भाई ये मेरा ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ है। ईस्ट की तरफ मैं क्या बना दूंगी, ईस्ट की तरफ बना दूंगी मैग्नेटिक नॉर्थ, मतलब यहां से ईस्ट की तरफ ये बना दिया मैग्नेटिक नॉर्थ। मैम अगर मैग्नेटिक नॉर्थ इस तरफ आया है, क्या मैग्नेटिक साउथ भी उतना ही इस तरफ चला जाएगा? अगर मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन दिखाऊंगी, ये व्हाइट वाली लाइन बनेगी, ये कितनी है, 5 डिग्री ईस्ट की तरफ है।
अगर ये एंगल पाँच डिग्री है, क्या ये वाला एंगल भी पाँच डिग्री होगा? जल्दी से येस और नो बता दीजिए। ऐसे ही करना अगली बार क्वेश्चन। ये पाँच है तो मैम ये भी पाँच होगा, बिल्कुल। अब आगे क्या बोला गया है? If the magnetic bearing of a line is south 60 degree east, magnetic bearing का मतलब है मैग्नेटिक मेरिडियन को रेफरेंस मानकर एंगल जो लिया है वो साउथ 60 डिग्री ईस्ट है। अब देखो मैग्नेटिक मेरिडियन को रेफरेंस मानना है, क्या क्वाड्रेंटल बियरिंग में मैं यहाँ से भी रेफरेंस ले सकती हूँ मैग्नेट? अब देखो ये क्या है, साउथ 60 डिग्री ईस्ट, कौन सा साउथ लेना है, ट्रू साउथ लेना है या मैग्नेटिक साउथ लेना है जब इस एंगल को लिखूँगी? क्योंकि मैग्नेटिक बियरिंग है तो मैग्नेटिक साउथ लेना है। किस डायरेक्शन में है? ईस्ट की डायरेक्शन में। मैम 60 डिग्री एंगल बना दो, तो ईस्ट की डायरेक्शन में 60 डिग्री एंगल बना दिया। इस, इस लाइन का नाम मैंने रख दिया ए बी, ठीक है। अब मैग्नेटिक साउथ से ग्रीन लाइन का एंगल कितना है? 60 डिग्री। इन दोनों व्हाइट और इस लाइन के बीच डिक्लाइनेशन कितना था? 5 डिग्री। अब बताओ ये जो पिंक से रिप्रेजेंट किया है, मतलब ट्रू मेरिडियन से सर्वे लाइन का एंगल, ये बीच वाला कितना हो जाएगा? ये कितना हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक का एंगल? 60 में 5 को प्लस करूँ या 60 में 5 को माइनस करूँगी? 60 में 5 ऐड करूँ या माइनस करूँ? तो साफ साफ दिखाई दे रहा है ये पूरा 60 है, ये 5 है, तो माइनस करेंगे, वैल्यू आ जाएगी 55, ठीक है। अगर 55 आ गई तो अब मैं क्या लिख सकती हूँ इसको? ये 55 का मतलब है मैम साउथ 55 डिग्री ईस्ट। तो ये डायरेक्शन चेंज नहीं होती, जो डायरेक्शन यहाँ दी है डायरेक्शन सेम रहेगी। मुझे पता होना चाहिए इस 5 को मैंने यहाँ ऐड करना है या इस 5 को मैंने इसमें माइनस करना है, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल क्या आ जाएगा, साउथ 55 डिग्री ईस्ट, तो आंसर मेरे पास बन जाएगा इसका ऑप्शन सी। क्या ये तरीका समझ में आया, क्या करना है बोलो जरा। अपने एंड से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं आपने। अभी तो हम और क्वेश्चंस कर रहे हैं, लेकिन आज की क्लास में के बाद ही आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, नहीं तो भूल जाओगे। तो करेक्ट आंसर कितना बन जाएगा इसका, ऑप्शन सी बन जाएगा, ठीक है। क्लियर है सबको? अगला सवाल देखिए जरा, अगला सवाल देखिए। अभी अभी हमने कन्वर्जन देखी, अभी अभी हमने कन्वर्जन सीखी कि कैसे होल सर्कल बियरिंग को क्वाड्रेंटल में कन्वर्ट करते हैं। उसी के बेसिस पे अगर कोई क्वेश्चन आए तो यहाँ से देखिए आइडिया मिल जाएगा कैसे करना है। Whole circle bearing of a line आपको दिया है 287 डिग्री 15 मिनट्स और पूछा है कि reduce bearing of a line, reduce bearing आपको निकालना है, ठीक है। मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन दिया था, हाँ तो डिक्लाइनेशन तो दिया था, तभी तो उसको ड्रॉ किया था हमने।
पिछले क्वेश्चन में क्या डाउट है, अभी देख लेते हैं, पहले इस सवाल को कर लीजिए। तो आपको यहाँ पर बोला है whole circle bearing is 287 degree 15 minutes. तो अगर मैं यहाँ पर क्वाड्रेंट चेक कर लूँ ना सबसे पहले, तो 287 मतलब मैम 270 से ज्यादा होगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में जाएगा, फोर्थ में जाएगा तो नॉर्थ थीटा वेस्ट होना चाहिए। आपको एंगल कन्वर्ट करने की कोई जरूरत ही नहीं है, आपने देखना है नॉर्थ और वेस्ट, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, नॉर्थ थीटा वेस्ट में हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगर आपको वैल्यू निकालनी भी है तो ये एंगल कहाँ से कहाँ तक होगा मैम, नॉर्थ से लेकर टोटल एंगल आपका 287 डिग्री 15 मिनट्स है, 287 डिग्री 15 मिनट्स है। आपको ये एंगल निकालना है, कैसे निकालोगे मैम, पूरे 360 डिग्री में से माइनस कर देंगे 287 डिग्री 15 मिनट, तो आपको ये एंगल मिल जाएगा। आप लिख सकते हो नॉर्थ थीटा वेस्ट। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का क्या बना दूंगी मैं यहाँ पर, ऑप्शन सी बना दूंगी। ठीक है, कन्वर्जन भी क्लियर है। अब एक टाइप का सवाल है, उस सवाल को करने से पहले एक छोटी सी बात समझ लीजिए। मैंने आपको क्या बोला कि जब भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आपको ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग और डिक्लाइनेशन, इसमें से कोई भी एनी टू वैल्यूज गिवन होनी चाहिए। आपको कोई भी दो वैल्यूज गिवन होंगी तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। अभी तक जो हमने सवाल किए उसमें भी कोई दो दी होती थी तो एक निकालनी होती थी। अब आपको कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं, आपको क्या बोला होगा, मैं आपको प्रॉब्लम का एग्जाम्पल समझाऊंगी, पर उससे पहले थ्योरेटिकल में जो बता रही हूँ वो ध्यान रखिएगा। एट नून, एट नून जो सन की पोजीशन होती है, अगर मैं चार क्वाड्रेंट्स की फॉर्म में कंसीडर करूं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, एट नून जो सन की पोजीशन होती है वो यहां कहीं होती है। ठीक है, यहां कहीं का मतलब क्या है कि अगर मैं ट्रू नॉर्थ के with respect to true bearing measure करूं सन की पोजीशन का, तो वो 180 डिग्री निकल कर आता है, जो आपको बस याद रखना है। क्यों आता है, कैसे, कुछ नहीं पढ़ना है। आपको याद रखना है कि सन की पोजीशन एट नून कितने एंगल पर होती है, ट्रू बियरिंग कितने पर होती है, 180 पे होती है। अब आप सोचेंगे क्यों बताया, अभी यहां से रिलेटेड सवाल आते हैं। तो आपको क्या ध्यान रखना है, एट नून जो सन की पोजीशन है, अगर ऐसे लिखा है कि दिन का टाइम है तो आप क्या मानकर चलेंगे कि ट्रू बियरिंग 180 डिग्री हमें दी हुई है, ये गिवन ही है, क्वेश्चन में लिखा नहीं होगा, आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक है, अब अगर ये 180 डिग्री है, अब इसी दिन के टाइम एट नून मुझे बोला जाता है कि किसी लाइन इसी से मैग्नेटिक बियरिंग जो है, या, आ, मतलब एट नून मैग्नेटिक बियरिंग आपको दे रखी है 178 डिग्री, तो बोलेंगे कि डिक्लाइनेशन बताओ जरा कि कितना होगा और किस डायरेक्शन में होगा। ध्यान से सुनिए, आपको बोला जाएगा कि सन की पोजीशन एट नून जो है वो मतलब, आ, एट नून सन की मैग्नेटिक बियरिंग कितनी है? 178 डिग्री है। बताओ डिक्लाइनेशन कितना होगा। अगर मैम ये दो वैल्यूज दी है तो हम तीसरी नहीं निकाल सकते, तीसरी मुझे हमेशा याद रखनी है 180 है। अब जो बात बोली जाएगी इधर ध्यान से देखना जरा, जो मैं बोल रही हूँ। सन की पोजीशन यहाँ पर फिक्स है, सन की पोजीशन यहाँ पर फिक्स है। अब मुझे क्या करना है, मैग्नेटिक बियरिंग यहाँ पर 178 डिग्री बनानी है। अब ये वाली पोजीशन यहाँ से चेंज नहीं होने वाली, ये एंगल 180 है। आप, आपके पास दो तरीके हैं, या तो मैग्नेटिक नॉर्थ को ईस्ट की तरफ बनाओ या मैग्नेटिक नॉर्थ को वेस्ट की तरफ बनाओ। तो अगर मैं मैग्नेटिक नॉर्थ को ईस्ट की तरफ बनाती हूँ, ये जो एंगल मिलेगा क्या ये 180 से कम है या 180 से ज्यादा है? इस डायग्राम को देख के क्या लग रहा है वो बताना। जो मैग्नेटिक नॉर्थ से यहाँ तक का एंगल मिलेगा वो 180 से कम दिखाई दे रहा है या 180 से ज्यादा दिखाई दे रहा है, ये बता दो। आप बोलेंगे मैम 180 से कम दिखाई दे रहा है, लेस देन 180 डिग्री, ठीक है। अगर मैं वेस्ट की तरफ इसको कंसीडर करती हूँ, अगर मैं वेस्ट की तरफ कंसीडर करती हूँ तो यही एंगल, ये सन की पोजीशन तक का जो एंगल है वो मुझे क्या दिखाई दे रहा है, ग्रेटर देन 180, ग्रेटर देन 180। तो जब भी, जब भी आपका मैग्नेटिक बियरिंग, जब भी आपका मैग्नेटिक बियरिंग लेस देन 180 डिग्री दिया हो, जब भी आपका मैग्नेटिक बियरिंग लेस देन 180 डिग्री दिया हो तो ईस्टर्न डिक्लाइनेशन उस केस में आपको देखने को मिलेगी। और निकालनी कैसे है, दोनों को माइनस कर दो, 180 माइनस 178 डिग्री कर दिया तो सीधा मैम 2 डिग्री इसका आंसर आ गया। और जब भी मैग्नेटिक बियरिंग मेरी 180 डिग्री से ज्यादा दी होगी, उन सारे केसेस में जो डिक्लाइनेशन होगा वो वेस्टर्न डिक्लाइनेशन होगा। निकालना कैसे है मैम, उन दोनों एंगल को माइनस कर दो, आपके पास डिक्लाइनेशन निकल कर आ जाएगा, magnetic bearing minus true bearing. समझ आया या नहीं आया? अगर मैग्नेटिक बियरिंग मैम कम दी है तो ईस्टर्न डिक्लाइनेशन है, मैग्नेटिक बियरिंग ज्यादा दी है तो वेस्टर्न डिक्लाइनेशन है। बस ये दो बातें याद रखना। मुझे नहीं लगता कि आपका अगर ये कॉन्सेप्ट, मुझे पता है बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है, और कितने लोगों का ये डाउट आज क्लियर हुआ है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए एक बार जल्दी से। कितने लोग ऐसे हैं जिनका ये डाउट आज क्लियर हुआ है क्योंकि समझ में नहीं आता था कि सन वाली जो पोजीशंस के क्वेश्चंस होते हैं उनको करना कैसे है। अब आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई भी सवाल आ जाए आप इसको गलत ही नहीं कर पाओगे, है ना। ये वही प्रॉब्लम्स है जहां जो हमें बार-बार मिलती हैं और हमें क्लियर नहीं होती हैं। अब देखिए जरा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है मुझे, मैंने आपको 45 सेकेंड्स दिए और ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब आपको कोई ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला, अब कोई ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला इस सवाल को करने के लिए। देखिए जरा क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का।
खुद की तारीफ तो नहीं कर रही, लेकिन हाँ जिन कॉन्सेप्ट्स को आपको आसान बना के समझा रही हूँ, मुझे पता है कि कहाँ प्रॉब्लम होती है, मुझे ये भी पता है कौन से टॉपिक समझ में नहीं आते हैं, उन्हीं टॉपिक्स को मैं ज़्यादा आसान बनाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। क्योंकि जब मैंने अपने आप भी इस सब्जेक्ट को पढ़ा था तो मैं अपने आप जानती हूँ कि कहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स मैंने फेस की थी जब मैं इन टॉपिक्स को समझ रही थी। तो जहाँ मैंने फेस की थी, मुझे लगता है कि अगर आपने भी ज़्यादा अच्छे से नहीं पढ़ाई करी पहले तो आपको भी वहीं डाउट्स रहते होंगे। क्या आंसर होगा? कुछ ऑप्शन ए बता रहे हैं, ठीक है, चलिए देखिए जरा। तो क्या बोला है, magnetic bearing of sun at place at noon in southern hemisphere is 167 degree. आप तो सीधा आंसर ऐसे ही कर दिया होगा, magnetic bearing is less than 180 degree, तो इसका मतलब डिक्लाइनेशन ईस्टर्न होगी। निकालना कैसे है इसको, 180 डिग्री में से 167 डिग्री को माइनस कर दीजिए और ये बन जाएगा मैम 13 डिग्री, और डायरेक्शन क्या बन जाएगी, ईस्ट बन जाएगी, और 13 डिग्री ईस्ट जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो आपने इसको कितना जल्दी सॉल्व कर लिया, सही आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन ए। और मैक्सिमम लोगों ने इसका आंसर जो दिया है वो करेक्ट दिया है, तो सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए। क्लियर हो गया सन वाली प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करनी है। तो अब एक बार बात करते हैं डिक्लाइनेशन से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस की थोड़ा सा, ठीक है। अब देखिए, <laughs> हाँ सिस्टम हैंग कर दिया बिल्कुल। अब देखिए डिक्लाइनेशन में हमने क्या देखा, अर्थ सरफेस पे जिन भी पॉइंट्स पर सेम डिक्लाइनेशन होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोगोनिक लाइन। जहां भी डिक्लाइनेशन जीरो होती है उसे बोलते हैं एगोनिक लाइन। अब डिक्लाइनेशन का वेरिएशन होता रहता है टाइम के साथ साथ। अब कितने टाइम के साथ वेरिएशन हो रहा है उसकी डेफिनेशंस आपसे exam में पूछी जाती है। अगर मैं ये स्टडी कर रही हूँ, क्योंकि मेरा मैग्नेटिक नॉर्थ और ट्रू नॉर्थ में वेरिएशन हमें टाइम टू टाइम देखने देखने को मिलता रहेगा। अगर मैं बहुत लंबे टाइम की स्टडी कर रही हूँ, डेढ़ सौ से तीन सौ साल, 150 से 300 इयर्स में किसी एक पॉइंट पर डिक्लाइनेशन में कितना वेरिएशन आया है, तो उस वेरिएशन को हमने नाम दे दिया सेक्युलर वेरिएशन। सेक्युलर वेरिएशन का मतलब क्या होगा कि आपको बहुत ज्यादा लंबे इंटरवल के लिए वेरिएशन देखना है, वेरिएशन चेक करना है। अगर बात करेंगे एनुलर वेरिएशन, एनुलर का मतलब क्या हो जाएगा, एक साल से रिलेटेड है। जहां जो अभी हमारा स्टेशन था, जहां हमने कंपास रख के मेजरमेंट ली थी, एक साल में वहां पर मैग्नेटिक नॉर्थ में या फिर डिक्लाइनेशन में जो वेरिएशन आया उसको बोलते हैं एनुलर वेरिएशन, ठीक है। क्योंकि एक पूरे साल में जो हमारी अर्थ है वो सन के अराउंड घूम रही है, तो वेरिएशन तो होगा डिक्लाइनेशन का। डायरनल वेरिएशन का मतलब क्या होगा, डायरनल मतलब डे से रिलेटेड है। एक दिन में जो डिक्लाइनेशन में वेरिएशन होगा उसको बोलेंगे डायरनल वेरिएशन, ठीक है।
अब ये सारे वेरिएशन तो नाम से पता चल जाते हैं, सेक्युलर में याद रखना है जब लॉन्ग पीरियड के लिए वेरिएशन हो रहा हो। एनुलर का मतलब है कि एक ईयरली वेरिएशन चेक कर रहे हो। डायर्नल का मतलब है कि डेली जो वेरिएशन हो रहा है, डेली किस वजह से हो रहा है, क्योंकि अर्थ अपनी एक्सिस के अराउंड घूम रही है। इरेगुलर वेरिएशन का मतलब मान लीजिए एवरेज अगर हम चेक कर रहे थे हर साल डिक्लाइनेशन दो डिग्री हो रहा था किसी एक स्टेशन का, लेकिन किसी एक साल वहां पर बहुत सारे फ्लड्स आए या अर्थक्वेक वगैरह आए, तो बहुत सारे नेचुरल फिनोमिना की वजह से वो डिक्लाइनेशन में कुछ वेरिएशन मिल गया, इरेगुलर हो गया। पहले दो, दो डिग्री होता था, अब वो तीन हो गया। तो कितना वेरिएशन में चेंज आया या इरेगुलरिटीज आई, उसको इरेगुलर वेरिएशन बोलेंगे। जैसे साइक्लोन्स की वजह से हुआ, सुनामीज की वजह से हुआ, या अर्थक्वेक या वॉल्केनिक इरप्शन। तो ये पेपर के लिए सिर्फ आपको नाम पता होने चाहिए कि किस नाम में कितना कितना वेरिएशन हम चेक करते हैं, तो उतना उतना आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। अच्छा, अब अगला जो पॉइंट है, अगला जो पॉइंट है वो समझना बहुत ज़रूरी है। अगली जो डेफिनेशन है वो समझनी बहुत ज़रूरी है, उसे बोलते हैं एंगल ऑफ डिप या फिर dip angle. Angle of dip भी बोलते हैं, डिप एंगल ऑफ डिप्रेशन भी बोलते हैं, या डिप एंगल भी बोलते हैं। तो इसको मैं आसान तरीके से समझा देती हूँ, बाद में आप इसका थ्योरेटिकल चीज़ देख लेना, ठीक है। आसान तरीके से समझा देती हूँ, तो ध्यान से देखिए। <clears throat> मैंने क्या करना है, अरे मैंने क्या करना है, मान लीजिए ये मेरा अर्थ सरफेस है, मान लीजिए ये मेरा अर्थ सरफेस है, ठीक है। अब ध्यान से देखते जाना, कुछ भी नहीं है, आसान सी चीज़ है। आपको ये चीज़ तो ज-, आ, पता होगी कि अगर मैं यहाँ पर एक मैग्नेट बनाती हूँ तो मैग्नेट का एक नॉर्थ एंड होता है, एक साउथ एंड होता है। जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो नॉर्थ से निकलती हैं और साउथ पर जाकर मिलती हैं। अगर ये मैग्नेट दिखा दिया तो नॉर्थ से निकलेंगी और साउथ पर जाकर मिलेंगी। ये भी नहीं पता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, exam के लिए देखिए क्या पता होना चाहिए। तो मैंने अर्थ का ये नॉर्थ दिखाया और अर्थ का ये साउथ दिखा दिया, ठीक है। अब अर्थ की यहाँ पर क्या है, मैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन, मान लो ये ग्रीन कलर से लाइन क्या दिखाई, जो मैग्नेट के पास मैग्नेटिक फील्ड लाइन दिखाई है येलो कलर से, वही मैंने ग्रीन कलर से अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड लाइन यहाँ पर शो कर दी। अब क्या होगा, अब मुझे एक बात बताना, अब एक बात बताना, इस वाले पर्टिकुलर पॉइंट पर कौन सा पॉइंट है, ये पोल है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। इस नॉर्थ पोल पे ये व्हाइट कलर से क्या दिख रहा है मैम, ये व्हाइट कलर से अर्थ का सरफेस है। अर्थ के सरफेस और इस ग्रीन लाइन में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, अर्थ के सरफेस और ग्रीन लाइन में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, जल्दी से बता दीजिए। अर्थ के सरफेस और ग्रीन लाइन में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, तो आपको यहाँ पर दिख रहा है ये नब्बे डिग्री पर मिल रही है एक दूसरे से, यहाँ पर ही एक दूसरे से नब्बे डिग्री पर मिल रही है। तो हम क्या बोलेंगे कि अगर हम यहाँ पर कोई कंपास रखते तो उसकी नीडल अर्थ सरफेस से बिल्कुल इस डायरेक्शन में एंगल दिखाती, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन यहाँ नब्बे डिग्री पर मिल रही है। तो मैं क्या बोलूंगी कि हमारा जो एंगल बन रहा है, हमारा जो एंगल बन रहा है किस किस के बीच में, अर्थ सरफेस और मैग्नेटिक लाइंस के बीच में। तो जो मैग्नेटिक लाइंस और अर्थ सरफेस के बीच एंगल बनेगा उसे एंगल ऑफ डिप बोलेंगे। तो इसका मतलब डिप एंगल की वैल्यू, इसका मतलब डिप एंगल की वैल्यू नॉर्थ पे या फिर पोल्स पे कितनी होती है? पोल्स पे 90 डिग्री होती है। ये याद रखना है, exam में ये पूछा जाता है। वहीं पर अगर मैं बात करूं, ये मेरे इक्वेटर, इक्वेटोरियल लाइन है, ये इक्वेटोरियल लाइन है, ये इक्वेटर्स कहा जाता है इन्हें। अब यहाँ पर मैम ये अर्थ का सरफेस है, ये अर्थ का सरफेस है, अर्थ के सरफेस और इस ग्रीन लाइन में कितनी डिग्री का एंगल बन रहा है? अर्थ के सरफेस और ग्रीन लाइन में कितनी डिग्री का एंगल बन रहा है? जीरो बन रहा है भाई, दोनों लाइन ऐसे जा रही है अपना अपना। तो इसका मतलब जो पोल्स के बाद अगर हम बात करें अर्थ के इक्वेटर्स की, अगर पोल्स के बाद बात करें अर्थ के इक्वेटर्स की, तो ये एंगल हमारा जीरो डिग्री बनेगा। तो इसका मतलब इक्वेटर्स पे ये वैल्यू कितनी निकल कर आती है? जीरो डिग्री। तो डिप एंगल किस किस के बीच में बनेगा? डिप एंगल बनेगा बिटवीन मैग्नेटिक लाइंस और अर्थ सरफेस के बीच में। अगर मैम यहाँ पर एंगल डिप एंगल जीरो होगा या 90 होगा, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैम इक्वेटर से लेकर पोल्स तक वो वैल्यू जीरो से 90 डिग्री के बीच में कोई भी वैल्यू हो सकती है, क्योंकि वो धीरे धीरे क्या करती जाएगी, इंक्रीज करती जाएगी और यहाँ पर जाकर 90 डिग्री की हो जाएगी। ठीक है, अच्छा अब इसके बाद बात करते हैं, जैसे आपने देखा आइसोगोनिक और एगोनिक लाइन, वैसे ही यहाँ पर दो लाइंस आती हैं, आइसोक्लिनिक और एक्लिनिक लाइन। वैसे ही यहाँ पर दो नाम आते हैं, एक आता है आइसोक्लिनिक लाइन और दूसरा आता है एक्लिनिक लाइन। अब मैं क्या बोलूंगी, आइसोगोनिक का मतलब क्या होता था? आइसोगोनिक का मतलब होता था पूरे अर्थ सरफेस पे सेम डिक्लाइनेशन वाले पॉइंट्स। ठीक है, तो आइसोक्लिनिक का मतलब क्या होगा? पूरे अर्थ सरफेस पर जहां पर भी डिप एंगल सेम है, तो पूरे अर्थ सरफेस पर जहां पर भी डिप एंगल सेम है, जहां पर भी डिप एंगल इक्वल है, तो सेम डिप एंगल को ज्वाइन करने वाली लाइन को क्या बोलेंगे? आइसोक्लिनिक लाइन। आइसोक्लिनिक लाइन क्या होगी? जो सेम डिप एंगल को ज्वाइन करेगी। तो एक्लिनिक क्या होगी बताओ जरा, एगोनिक से रिलेट करके बता सकते हो? एगोनिक का मतलब क्या होगा? अर्थ सरफेस पर जहां भी डिप एंगल जीरो डिग्री है उन पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन, तो उसे हम बोलेंगे एक्लिनिक लाइन। अब कहां पर डिप एंगल जीरो था मैम? इक्वेटर्स पे डिप एंगल जीरो था, मतलब ये वाली एक अकेली एक्लिनिक लाइन होगी जो हमारी इक्वेटर से पास करेगी, क्योंकि इसके अलावा डिप एंगल जीरो कहीं भी नहीं मिलेगा। तो डिप एंगल जीरो को ज्वाइन करने वाली मेरी लाइन क्या कहलाएगी? एक्लिनिक लाइन। तो आइसोक्लिनिक और एक्लिनिक लाइन, आइसोगोनिक और एगोनिक लाइन, ये दो वो बातें हैं जहां पर जनरली क्या रहता है मैम, कंफ्यूजन रहता है। तो आपको इन दोनों में डिफरेंस जो है वो याद रखना है। ठीक है, इन दोनों को कैसे डिफरेंशिएट करना है वो याद रखना है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अब मैं सीख गई हूँ कि एंगल कैसे मेजर करते हैं, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, डिक्लाइनेशन क्या होता है, डिक्लाइनेशन वेरी कैसे करता है और डिप एंगल क्या होता है। अब बात आती है इस कंपास की हेल्प से हम लोग क्या कर रहे हैं, कंपास की हेल्प से ही तो हम सारे एंगल मेजर कर रहे हैं। तो कौन कौन सी कंपास है और उसके बारे में जो मेजर मेजर पॉइंट्स मुझे याद रखने हैं, जो crash course में मुझे आपको बताने चाहिए, तो उन पॉइंट्स के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। मेरे पीछे आपको दो फोटोज यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। जो पहले वाली फोटो है, आपने इसमें से कौन सी कंपास यूज करी है बताना मुझे। आपने जब कॉलेज में सर्वे किया होगा तो इसमें से कौन सी कंपास के साथ काम ऑलरेडी कर चुके हो। तो दो तरह की कंपास है, एक है प्रिज्मेटिक कंपास, एक है सर्वेयर कंपास। जो प्रिज्मेटिक कंपास और सर्वेयर कंपास है, इन दोनों में थोड़े बहुत हमें जो डिफरेंस यहाँ पर पता होने चाहिए। तो सबसे पहले हम उन डिफरेंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब देखिए डिफरेंस के लिए आप ध्यान से देखना, इसमें जो प्रिज्मेटिक कंपास है, यहाँ आपको एक नीडल दिखाई देगी जो इसकी इस तरीके की शेप है। ये नीडल की शेप जो है कुछ ऐसी है। तो नीडल की शेप कैसी है, इसको बोलते हैं ब्रॉड शेप नीडल। इसको क्या बोलते हैं, ब्रॉड शेप नीडल। तो यहाँ पर पहला डिफरेंस क्या दिखाई दे रहा है दोनों में, यहाँ ब्रॉड शेप नीडल है, इसमें नीडल की शेप क्या दिखाई दे रही है, पॉइंटेड नीडल। तो दोनों में जो नीडल का शेप है वो बिल्कुल अलग है। और इसी का नाम कई बार क्या लिख दिया जाता है, एज बार नीडल। कई बार क्या लिख दिया जाता है, एज बार नीडल। आपको क्या दिखाई दे रहा है इस वाली कंपास में, आपको क्या दिखाई दे रहा है इस वाली कंपास में <clears throat> क्या लिखा, क्या बोल रहे, क्या पढ़ा था, मैग्नेटिक लाइन समझी नहीं, पहले पढ़ा था मैग्नेटिक लाइन साउथ से नॉर्थ है, प्लीज क्लियर, मतलब साउथ से नॉर्थ है। अरे आप जो पढ़ा है वो आपने आधा अधूरा पढ़ा है, साउथ से नॉर्थ नहीं होती है वो जो आपने पढ़ी है वो चीज़ सिर्फ ये पढ़ी है, क्योंकि आपको पता है ऑपोजिट पोल्स अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर मैं इसके बीच में अर्थ सरफेस पर एक मैग्नेट मान लूँ ना, अर्थ सरफेस पर अगर मैं मैग्नेट मान लूँ तो मैग्नेट का नॉर्थ यहाँ मानूँगी और मैग्नेट का साउथ यहाँ मानूँगी ना। अब मैं ऐसे तो नहीं बोल सकती जहाँ अर्थ का नॉर्थ है मैग्नेट का नॉर्थ भी वहीं होगा। सेम पोल्स तो एक दूसरे को अपोज करेंगे, जो आपने पढ़ा है, जो आप बोल रहे हैं क्लियर नहीं हो रहा। तो नॉर्थ मैग्नेट का इधर आएगा, तो जब यहाँ से मैग्नेटिक लाइंस जाएँगी तो वो नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रही हैं। किस नॉर्थ से, इस मैग्नेट के नॉर्थ से जो इसके अंदर बना है, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा। क्लियर हो गया? जो पहले पढ़ा था नहीं क्लियर हो रहा था, बताओ। चलो अब आ जाओ इस पे। तो यहाँ पर जो शेप है नीडल की वो अलग होती है, वो पॉइंटेड नीडल होती है। जो सर्वेयर कंपास होती है वो कौन सा एंगल मेजर करती है? सर्वेयर कंपास एंगल मेजर करती है जीरो से 90 डिग्री के बीच में, इसका मतलब ये क्वाड्रेंटल बियरिंग मेजर करेगी। जो प्रिज्मेटिक कंपास है वो हमारी होल सर्कल बियरिंग मेजर करती है, ठीक है। ये दोनों में कौन कौन सी बियरिंग मेजर कर रही है ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बात आती है कि जो हमारी प्रिज्मेटिक कंपास है, इसके बाद जब इसने एंगल मेजर करना होगा तो एक सर्कल इसके साथ जुड़ा हुआ है, इसके साथ एक सर्कल जुड़ा हुआ है और उसमें बहुत सारे एंगल की मार्किंग करी हुई है, क्योंकि मेजरली तो आपको एंगल ही मेजर करना है, मेजरली तो एंगल ही मेजर करना है। तो इस प्रिज्मेटिक कंपास में ये सर्कल जिसमें एंगल मेजर करने के लिए ग्रेजुएशंस बनी है, ये ग्रेजुएशंस है छोटी छोटी, तो ये ग्रेजुएटेड सर्कल इसको बोल दिया। तो ग्रेजुएटेड सर्कल और नीडल एक दूसरे से अटैच होते हैं। इस केस में आपका जो ग्रेजुएटेड सर्कल है वो आपका अटैच होगा, graduated circle is attach to the needle. ये दोनों एक दूसरे के साथ अटैच होंगे। लेकिन इस केस में क्या है, इस केस में मैम ये ग्रेजुएटेड सर्कल ये है जिसमें बाहर क्या बने हैं, एंगल बने हैं, और ये जो नीडल है, needle is free to move, needle is free to move. मैं क्या बोल सकती हूँ, नीडल और ग्रेजुएटेड सर्कल एक दूसरे से अटैच नहीं है। क्लियर है? ये दोनों ये चीजें आपको इस डायग्राम से भी क्लियर हो रही होगी। इस केस में क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर जब हम लोग साइट कर रहे होते हैं with the help of prismatic compass, नाम ही इसका प्रिज्मेटिक कंपास है, इसमें ना प्रिज्म लगा होता है और उस प्रिज्म की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए मैंने अपने हाथ में इस प्रिज्मेटिक कंपास को ऐसे प्लेस किया था, इसने मुझे मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन उस तरफ दिखाई, तो मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन देखने के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए मेरा ऑब्जेक्ट यहाँ है जिसका एंगल मुझे निकालना है, तो मुझे यहाँ से ये वाली चीज और ये वाली चीज, जैसे ये क्या दिख रहा है मैम, जहां से आप साइट करेंगे आई वेन और ऑब्जेक्ट वेन, ठीक है, तो जब मैम आपको देखना होगा ऑब्जेक्ट को तो आपको इस बाहर वाले ब्लैक वाले बॉक्स को क्या करना पड़ेगा, घुमाना पड़ेगा, ताकि आप बिल्कुल सामने किसको कोइंसाइड कर सको, जिस ऑब्जेक्ट को आपने देखना है। हम रीडिंग लेने पे ज्यादा नहीं जा रहे हैं अभी, तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि जब, जब भी हम इसकी हेल्प से line of sight, line of sight अभी इसको लेवलिंग चैप्टर में बहुत अच्छे से समझाऊंगी। लाइन ऑफ साइट मतलब जिस डायरेक्शन में मेरा ऑब्जेक्ट है और जिस डायरेक्शन में मुझे देखना है, अगर वो साइट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा मैम, ये बाहर जो आपको ब्लैक कलर का एक बॉक्स दिखाई दे रहा है इसको रोटेट करोगे, जब इसको रोटेट करोगे तो ये वाली चीज यहाँ से इस तरफ शिफ्ट हो जाएगी, और जब ये चीज इस तरफ शिफ्ट होगी तो अंदर नीडल को इसकी वजह से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना ही ग्रेजुएटेड सर्कल को। तो इसमें ग्रेजुएटेड सर्कल और ये एक साथ है और बाहर वाला बॉक्स जो है वो एक अलग की तरह बिहेव कर रहा है, ये दोनों एक साथ है, ये अलग है। इस केस में नीडल अकेली है और ग्रेजुएटेड सर्कल और बाहर वाली लाइन ऑफ साइट बाहर वाली लाइन ऑफ साइट एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। तो इस केस में मान लो मैम यहाँ पर मैंने रेंजिंग रोड रखी थी, तो इस रेंजिंग रोड को देखने के लिए मुझे इसको घुमाना है, तो मैंने बाहर वाले बॉक्स को घुमाया। जब मैंने बाहर वाले बॉक्स को घुमाया तो उसके साथ मेरे, मेरा अंदर वाला ग्रेजुएटेड सर्कल भी घूमेगा। तो जैसे जैसे बाहर वाला घूम रहा है वैसे वैसे अंदर वाला घूम रहा है। तो दो बातें हैं, ये दोनों अटैच हैं, यहाँ पर बाहर वाले दोनों अटैच है। इसका मतलब in case of surveyor compass line of sight के घुमाने पर नीडल को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन ग्रेजुएटेड सर्कल उसके साथ घूम रहा है या रोटेट हो रहा है। अब क्योंकि इसमें प्रिज्म लगा होता है, इसमें प्रिज्म लगा होता है, तो इसमें जब आप साइट कर रहे होते हो, साइटिंग और रीडिंग, जब आप साइट कर रहे हो रीडिंग ले रहे हो, तो वो दोनों काम आप एक साथ कर सकते हो। Sighting and reading can be done simultaneously. तो मैम जिस टाइम पर आप सामने अपने ऑब्जेक्ट को साइट कर रहे हो, at the same time prism की हेल्प से आपको कंपास की नीडल दिख जाती है। लेकिन इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा मैम, जब मैं यहाँ से देख रही हूँ सामने वाले ऑब्जेक्ट को, तो पहला काम हो गया देखना। रीडिंग लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, मान लो मेरे हाथ में कंपास है तो मुझे ऐसे करके जब बाद में चेक करनी पड़ेगी कि भाई मेरी नीडल में रीडिंग कितनी थी। तो साइटिंग और रीडिंग एक साथ नहीं हो सकता। यहाँ पर साइटिंग और रीडिंग एक साथ होगा, यहाँ पर साइटिंग और रीडिंग साइमल्टेनियसली नहीं हो सकता। एक डिफरेंस दोनों के डायग्राम में क्या दिख रहा है कि मैम यहाँ पर जो ट्राइपॉड है वो मस्ट है, ट्राइपॉड लगा ही होना चाहिए, उसके अलावा आप यहाँ से काम नहीं कर सकते। लेकिन इसमें आप बिना ट्राइपॉड के भी काम कर सकते हो, इसमें ट्राइपॉड इज नॉट नेसेसरी। बोलो याद हो गए आधे से ज्यादा डिफरेंस? एक बार बताइए क्या क्या बताया कि मैम दोनों में नीडल का शेप अलग है, एक होल सर्कल बियरिंग मेजर करता है क्वाड्रेंटल, एक में आपका नीडल और सर्कल अटैच है, इसमें नीडल फ्री टू मूव है, इसमें बाहर वाला सर्कल और लाइन ऑफ साइट एक साथ घूमेगा, इसमें ये सर्कल लाइन ऑफ साइट के साथ नहीं घूमेगा। यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, सर्वेयर कंपास में ट्राइपॉड, यहाँ पर प्रिज्मेट। आप बोल रहे हैं कि कॉमनली कौन सा यूज करते हैं तो वो मैं नहीं बता सकती, जो आपके कॉलेज में होगा वो यूज करेंगे, नहीं तो आपने जल्दी काम करना है तो प्रिज्मेटिक करोगे, क्योंकि जिस टाइम पे साइट कर रहे हो रीडिंग भी ले पा रहे हो, प्रिज्मेटिक को सेट करने का टाइम नहीं लगेगा, तो जल्दी करना है आप इसको कर सकते हो। मतलब आपकी प्रेफरेंस पे है कि आपको कौन सा यूज करना है। अगर मैं इसकी लीस्ट काउंट की बात करूं तो जनरली देखा है कि जो हमारा प्रिज्मेटिक कंपास है उसका लीस्ट काउंट है 30 मिनट, मतलब हम किसी भी एंगल को उसके थर्टी मिनट, सिक्सटी मिनट इस तरीके से रीडिंग्स ले सकते हैं। तीस मिनट का मतलब क्या हो गया, हाफ डिग्री। हाफ डिग्री मतलब वन बाय टू डिग्री, ठीक है। आप एंगल को इस फॉर्म में बता पाओगे कि एंगल तीस मिनट है, साठ मिनट है, नब्बे मिनट है, इस फॉर्म में बता पाओगे। और सर्वेयर कंपास इसके कंपैरिजन में थोड़ी ज़्यादा एक्यूरेट होती है, तो ये इसका लीस्ट काउंट जनरली पंद्रह मिनट तक होता है। इसके कंपैरिजन में वो पंद्रह मिनट हो गया, तीस हो गया, पैंतालीस मिनट हो गया, ये सारी रीडिंग्स को अच्छे से पढ़ सकती है, ठीक है। क्लियर हो गया सबको? बताइए। टोटल स्टेशन की बात अभी बाद में करेंगे। यहाँ से एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है और वो फेमस क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जाता है कि दोनों की ग्रेजुएशंस बता दो एक बार जल्दी से कि कहाँ किसका जीरो मार्क होगा, कहाँ किसका नॉर्थ मार्क होगा, कहाँ किसका साउथ मार्क होगा। अब देख लीजिए इसको ध्यान से, बस कंपास में डिफरेंस में आपको ये मेजर पॉइंट याद रखने हैं। प्रिज्मेटिक कंपास में क्या होता है, सबसे पहले यहाँ साउथ बना दिया, यहाँ नॉर्थ बना दिया, यहाँ ईस्ट बना दिया और ये वेस्ट बना दिया। आपको ध्यान रखना है in case of prismatic compass south पर जीरो डिग्री मार्क होगा, ईस्ट पर फिर नब्बे, नॉर्थ पर एक सौ अस्सी, यहाँ दो सौ सत्तर और ये तीन सौ साठ। तो आप एक गलती कर सकते हो, आपसे पूछा जाएगा प्रिज्मेटिक कंपास में रीडिंग्स में जीरो कहाँ से शुरू होता है, साउथ से शुरू होता है, याद रखना, ठीक है। तो इसमें ग्रेजुएशन जो है इन्वर्टेड मार्क है। इन्वर्टेड का मतलब क्या हो गया, हम जनरली नॉर्थ पे जीरो लेते थे लेकिन हम साउथ पे रीडिंग साउथ पे जीरो ले रहे हैं, या साउथ जो ग्रेजुएटेड सर्कल है उसमें साउथ पर जीरो मार्क है। अब इसका क्या रीजन है, अगर आप रीडिंग लेंगे और रीडिंग लेना सीखेंगे तो आपको पता चल जाएगा भाई ऐसा क्यों होता है, ठीक है। अच्छा, अगर सर्वेयर कंपास की बात करूं, यहां से सवाल पूछा जाता है नॉर्थ और साउथ पर कितना डिग्री मार्क होता है, जीरो डिग्री। नॉर्थ और साउथ पर जीरो डिग्री। इस केस में ईस्ट और वेस्ट को रिप्लेस कर दिया जाता है। इस केस में ईस्ट और वेस्ट, मैंने वहां पर ईस्ट वेस्ट उल्टे बना दिए ना, यहाँ पर ईस्ट होगा और यहाँ पर वेस्ट होगा। इस केस में ईस्ट और वेस्ट जो है आपस में रिप्लेस हो, हो जाते हैं। तो साउथ यहाँ पर होगा, ईस्ट और वेस्ट पे 90 डिग्री की मार्किंग करी होगी, तो साउथ से बढ़ते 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 यहाँ 90 और यहाँ पर जीरो से इंक्रीज होते हुए 90। तो जनरली आपको पता है ईस्ट वाली डायरेक्शन हम इस तरफ ले रहे थे, लेकिन जब सर्वेयर कंपास में हम मार्किंग करते हैं तो या फिर जो ग्रेजुएटेड सर्कल होता है उसमें जो ईस्ट है वो इस तरफ होता है। तो ये दोनों को आपको कंपास के डायग्राम में बना हुआ भी दिया जा सकता है, और अगर आपने किसी ऑब्जेक्टिव बुक के क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए होंगे तो आप जानते होंगे कि सीधा आपको डायग्राम में पूछ लिया जाता है कि कौन सी करेक्ट रिप्रेजेंटेशन है प्रिज्मेटिक या फिर सर्वेयर कंपास की। समझ गए ये क्यों किया जाता है, इसको समझने के लिए अभी हमारे पास टाइम नहीं है, और ये रीडिंग्स जब आपको लेनी आएंगी तो आप इसको ज़्यादा बेटर समझ पाएंगे। तो अभी exam के लिए इसको सिर्फ याद रख लीजिएगा, ठीक है।
ठीक है, क्लियर है सबको? बताइए, ईस्ट इस तरफ होगा और वेस्ट उस तरफ होगा। ओके, हाँ, तो अब आगे बात करते हैं अपने कुछ क्वेश्चंस की, जो अभी हमने कुछ टॉपिक्स पढ़े उससे रिलेटेड सवाल देख लेते हैं। उसके बाद हमारा फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ तक कुछ, कुछ पूछना तो नहीं है, समझ में आ रहा है? ऐसे तो नहीं लग रहा बहुत स्पीड में चल रही है क्लास? <laughs> क्योंकि तब से लगातार मैं बोल रही हूँ, आपसे बात करने का टाइम नहीं मिलता है मुझे। मुझे होता है कि मैं जितना टॉपिक सोच कर आई हूँ एटलीस्ट मैं आपको उतना टॉपिक्स अपना रोज का टारगेट कंप्लीट करवा पाऊँ, क्योंकि जब मैं टारगेट कंप्लीट करूँगी तो आप टारगेट कंप्लीट कर पाओगे, है ना। <laughs> अच्छा, बहुत स्लो लग रहा है, चलिए ठीक है, समझ आना चाहिए साथ साथ। चलो तो शुरू करते हैं कुछ क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना। तो जितने अभी तक हमने टॉपिक्स देखे, अरे जितने अभी हमने कुछ टॉपिक्स देखे उससे रिलेटेड कुछ सवाल देखते हैं। चलिए, तो आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे वन बाय वन। कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, देखते हैं एक एक करके, बताना जरा क्या क्या आंसर होगा। ओके, देखिए, the horizontal angle which true meridian makes with the magnetic meridian, the horizontal angle which true meridian makes with the magnetic meridian, क्या आंसर होना चाहिए? ट्रू मेरिडियन मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ जो एंगल बनाएगा उसे क्या बोला जाता है? ट्रू मेरिडियन मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ। बिल्कुल आंसर रुकने नहीं चाहिए, सबका सबका आंसर चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में। तो आंसर बता रहे हैं ऑप्शन बी। तो हॉरिजॉन्टल एंगल जो ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच में बनता है इसे हम लोग क्या बोलेंगे? यहाँ पर डिक्लाइनेशन ही बोल सकते हैं, क्योंकि यही रिप्रेजेंट करता है डिक्लाइनेशन क्या होती है। Magnetic bearing, horizontal angle true meridian makes with the magnetic meridian. Option A कैसे कर दिया आपने? ट्रू मेरिडियन मतलब ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ, मैग्नेटिक मेरिडियन मतलब मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ। जो एंगल बनेगा वो क्या होगा? डिक्लाइनेशन होगा। अब यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि जो ऑप्शन डी है वो एजीमुथ क्या होता है। कई बार हम एजीमुथ का मतलब क्या है? बियरिंग। एजीमुथ का मतलब क्या होता है? बियरिंग। तो कई बार हम एंगल को किस फॉर्म में, जो बियरिंग बोल रहे हैं उसको हम एजीमुथ की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। एजीमुथ हमारी कोई भी वो बियरिंग होगी जिसको आप, जिसको आपने मेजर किया होगा नॉर्थ को रेफरेंस मानकर, जिसको आपने मेजर किया होगा नॉर्थ को रेफरेंस मानकर और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हैं।
जो भी एंगल आप नॉर्थ को रेफरेंस मानकर मेजर करते हो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हो और एंगल आपका 0 से 360 डिग्री के बीच में रहता है, तो ये जो लेटेस्ट आपका जो नया बुक है, रेफरेंस बुक है एसके दुग्गल, तो उसमें मेंशन किया गया है एजीमुथ से रिलेटेड ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो एजीमुथ का मतलब होता है कोई बियरिंग जो नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर की जाए और एंगल जनरली हमारा जो ती-, 0 से 360 के बीच में हो। तो मैं बोल सकती हूँ कि हाँ, होल सर्कल बियरिंग से ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो मेंशन, मतलब सारे पॉइंट जो हैं वो मैच कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the dip of the compass needle, the dip of the compass needle, ये बस इसको एक अलग से डिफाइन कर दिया गया है कि बियरिंग को कई बार हम एजीमुथ का नाम भी दे सकते हैं, पर एजीमुथ सिर्फ हम उन्हीं बियरिंग्स को बोलेंगे जिनको नॉर्थ को रेफरेंस मान कर लिया गया हो। तो होल सर्कल बियरिंग की ही सारी प्रॉपर्टीज हैं ये जितनी भी मैंने आपको अभी बताई। होल सर्कल बियरिंग की जो प्रॉपर्टी है, होल सर्कल बियरिंग को ही एजीमुथ बोलते हैं। अब आ, आ, अभी के लिए अगर समझना चाहते हो तो आप बोल सकते हो जो होल सर्कल बियरिंग है वही हमारा एजीमुथ होता है। तो अभी समझ में आ गया। होल सर्कल बियरिंग में भी नॉर्थ को रेफरेंस मानते थे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर करते थे, 0 से 360 के बीच में एंगल आता था। ठीक है, क्या बोला है, dip of the compass needle, जो डिप होती है, डिप एंगल बनता है, वो क्या, क्या हमेशा कांस्टेंट रहता है? नहीं, it varies from place to place and is zero at the equator and maximum at the pole. Zero equator पर होता है और पोल्स पर 90 डिग्री की वैल्यू होती है। तो करेक्ट आंसर क्या बनना चाहिए? ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी बड़े कम लोगों ने सही बताया, मुझे नहीं पता कि क्यों आपने ऐसा गलत किया। Is zero at the equator and pole, ये सी ऑप्शन का मतलब है इक्वेटर पे भी जीरो है और पोल्स पे भी जीरो है, जिसने सी आंसर किया है, तो सही आंसर ऑप्शन बी बनेगा। आगे चलिए अगला सवाल देखिए। इन द प्रिज्मेटिक कंपास, आपको अभी प्रिज्मेटिक कंपास शो करी थी, आपको अभी प्रिज्मेटिक कंपास शो की थी, तो प्रिज्मेटिक कंपास में कौन कौन सी स्टेटमेंट्स है जो यहाँ पर करेक्ट होंगी, कौन सी स्टेटमेंट है जो करेक्ट है, देखिए। <clears throat> तो in prismatic compass graduated ring attach to the compass, compass moves with sight, usage is not possible without tripod, needle is not attach to graduated circle और होल सर्कल बियरिंग। इन सब में ना वो जो एक ऑप्शन सबसे आसान दिखाई दे रहा है, जो आपको सबसे पहले बताया था और सबसे इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए, प्रिज्मेटिक कंपास कौन सी बियरिंग मेजर करती है? Prismatic compass whole circle bearing measure करती है। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। The graduated ring attach to the compass move with sight. जो ग्रेजुएटेड रिंग है, जो ग्रेजुएटेड सर्कल है, क्या ये मूव करता है विद लाइन ऑफ साइट? बताना जरा, क्या बोला था इसमें कि ग्रेजुएटेड सर्कल और जो बीच में नीडल है ये दोनों एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं, और बाहर वाला जो सर्कल है जो हमारा लाइन ऑफ साइट बना रहा है वो इनसे डिफरेंट असेंबली की तरह है, तो इसको घुमाने पे ये नहीं घूमेगा, तो ऑप्शन ए नहीं हो सकता। इसमें यूजेज इज नॉट पॉसिबल, ऐसा नहीं है, ट्राइपॉड के बिना आप इसको यूज कर सकते हो। Needle is not attach to graduated circle, गलत है, क्योंकि नीडल जो है वो ग्रेजुएटेड सर्कल के साथ अटैच होती है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन ए बताया, तो एक बार ध्यान से देख लेना इसको, क्लास को रिकॉर्डेड, फिर भी समझ में नहीं आया तो बता देना, ठीक है। नहीं, ट्रेवर्स हम कल शुरू करेंगे। अगला सवाल देखिए, in surveyor compass generally the bearing are observed in, बिल्कुल आसान है। सर्वेयर कंपास में बियरिंग जो ऑब्जर्व की जाती है वो किस, कौन सी बियरिंग मेजर करते हैं। इसके बाद हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का कॉन्सेप्ट, और लोकल अट्रैक्शन प्रॉब्लम जो होती है वो किस वजह से आती है, ये भी हमारा कंपास सर्वे का एक one of the most important topic है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल से सवाल आते हैं फोर बियरिंग बैक बियरिंग से रिलेटेड। देखिए क्या आंसर होगा, बिल्कुल सही सही आंसर है, सभी का ही सही होना चाहिए, वैसे ये वो सवाल है। सर्वेयर कंपास में जो बेयरिंग ऑब्जर्व करते हैं वो हम रिड्यूस बियरिंग करते हैं। रिड्यूस बियरिंग को ही क्या बोला जाता है, रिड्यूस बियरिंग को ही हम क्वाड्रेंटल बियरिंग बोलते हैं। और करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा इसका, ऑप्शन बी हमारे पास सही आंसर बन जाएगा। बिल्कुल सही बता रहे हो आप लोग। चलिए अब अगले टॉपिक पर चलते हैं, जो कि मैंने आपको बताया हम सीखने वाले हैं फोर बियरिंग का कॉन्सेप्ट और बैक बियरिंग का कॉन्सेप्ट। आई होप आप साथ साथ सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखते जा रहे हो। अब जल्दी से देख लीजिए कि हमारा फोर बियरिंग और बैक बियरिंग क्या होता है, ठीक है, ध्यान से देखना। मैंने क्या किया, मैं अब साइट पर गई, अब साइट पर मुझे क्या करना है, एंगुलर मेजरमेंट लेना है। अब मैंने दो स्टेशन सेलेक्ट कर लिए, जो मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ उस एग्जाम्पल को ध्यान से सुनना। ये मेरा एक स्टेशन ए है और स्टेशन ए पर मैग्नेटिक नॉर्थ जहां पर भी मेरी नीडल ने दिखाया, मान लो वो नॉर्थ ये है, तो अब मुझे क्या करना है, इस बी पॉइंट का एक एंगल मेजर करना है। ए से बी पॉइंट का एंगल मेजर करना है, तो इस डायरेक्शन में आप एक एंगुलर मेजरमेंट यहाँ पर ले रहे हो, उस एंगल को आपने क्या दिखा दिया, थीटा वन। आपने फर्स्ट स्टेशन किसको माना, ए को माना। फिर क्या हुआ मैम, आप बी पर गए, आप बी पर गए, आपने बी पर क्या रखा, बी पर आपने फिर से कंपास को रखा, कंपास ने क्या दिखाया, नॉर्थ की डायरेक्शन। अब बी से आपको कौन सा एंगल मेजर करना है, ए का। हमेशा एंगल कैसे मेजर करेंगे, जब तक रिड्यूस बियरिंग की बात कहीं नहीं कर रहे तो एंगल हमेशा हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करेंगे। तो देख, देखिए क्या किया, बी पर गए, नॉर्थ को रेफरेंस माना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो एंगल आया उसको क्या बोल दिया, थीटा टू।
तो फर्स्ट स्टेशन कौन सा था? ए। सेकंड स्टेशन कौन सा था? बी। डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में हम सर्वे कर रहे हैं वो क्या है? ए से बी के लिए। तो क्या मैं इस लाइन को ऐसे लिख सकती हूँ? ये लाइन ए बी है, बताओ। लाइन ए बी लिखने का मतलब क्या है कि फर्स्ट स्टेशन ए और सेकंड स्टेशन बी। जब लाइन ए बी लिख रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? फर्स्ट स्टेशन ए है और सेकंड स्टेशन बी है। बोल सकते हैं, बोलो। तो फर्स्ट जब भी आप लाइन ए बी लिख रहे हो तो जो उसका पहला स्टेशन है, जो कि हमारा इस केस में स्टेशन ए है, तो स्टेशन ए पर नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो आपने एंगल मेजर किया, इसी एंगल को क्या बोला जाता है? फोर बियरिंग ऑफ लाइन। मतलब पहले स्टेशन पर से जो आपने दूसरे स्टेशन के लिए एंगल मेजर किया है, तो थीटा वन को मैं यहाँ क्या बोल सकती हूँ? Fore bearing of line A B. A B क्यों बोला? क्योंकि पहला स्टेशन ए, दूसरा स्टेशन बी। अगर मैं थीटा टू की बात करूं तो थीटा टू क्या हो जाएगा? मैम थीटा टू हमने कहां से मेजर किया है? इन दोनों में जो सेकंड स्टेशन था, सेकंड स्टेशन पर नॉर्थ को रेफरेंस मानकर जो आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया, इसको क्या बोल दिया? Back bearing of line A B. तो ये हमारी ए बी लाइन की क्या हो जाएगी? Back bearing. लाइन को ए बी ही लिखना है क्योंकि फर्स्ट और सेकंड पॉइंट ए और बी है, ठीक है। समझ में आया या नहीं आया? बोलो जरा। फोर बियरिंग और बैक बियरिंग। अब मान लो इस लाइन को मैंने आगे की तरफ डॉटेड एक्सटेंड कर दिया, तो मैम अगर आप इस लाइन को आगे की तरफ बढ़ा देते हो, जितना मेरा यहाँ पर एंगल थीटा वन बन रहा था ना, उतना ही एंगल तो मेरा यहाँ पर भी बनना चाहिए थीटा वन। क्यों? ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों एक दूसरे के बराबर होने चाहिए। ये थीटा वन और ये थीटा वन एक दूसरे के बराबर होने चाहिए। अगर होने चाहिए तो इस पूरी लाइन का, ये जो मैंने ऑरेंज कलर से रिप्रेजेंट किया, ये तो मैम सीधी है लाइन, ये लाइन ए बी को ही तो एक्सटेंड करके आप आगे ले गए थे। ये एंगल कितना होना चाहिए? 180 डिग्री। अगर ये बिल्कुल स्ट्रेट बना रहे हो तो ये एंगल कितना होना चाहिए? 180 डिग्री। इसका मतलब ये हुआ, ये पूरे थीटा टू में से अगर मैं थीटा टू को, थीटा वन को माइनस कर देती हूँ, तो थीटा टू में से थीटा वन को माइनस करने पर मुझे जो वैल्यू मिलनी चाहिए वो कितनी मिलनी चाहिए? 180 डिग्री। तो थीटा टू में से थीटा वन को माइनस करने के लिए हमेशा डिफरेंस मेरा क्या आना चाहिए? 180 डिग्री आना चाहिए। ये बात मुझे यहाँ से समझ में आई। अब इसी केस में सेम मैं सेम स्टेशंस अगर सेलेक्ट करती, सेम स्टेशन सेलेक्ट करती, बी स्टेशन यहाँ था और ए स्टेशन यहाँ था, तो मैंने इसको बोल दिया बी स्टेशन, इसको बोल दिया ए स्टेशन। पर अब यहाँ मैं काम कर रही थी ए से बी की तरफ, अगर मैं काम करूं बी से ए की तरफ तो मेरा पहला स्टेशन कौन सा बन जाएगा? तो मेरा पहला स्टेशन मैम बी बन जाएगा, दूसरा स्टेशन ए बन जाएगा, और इस एरो से पता चल जाएगा कि किस डायरेक्शन में प्रोसीड कर रहे हो मेजरमेंट। तो अब बी पॉइंट पर नॉर्थ को रेफरेंस माना क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया तो मैम अगर सेम ही जगह है ये और ये जो आपने बनाया है ये सेम ही जगह पर मेजर कर रहे हो एंगल, तो यहाँ जो थीटा टू होगा यहाँ भी थीटा टू ही बनेगा, यहाँ जो थीटा वन होगा यहाँ भी सेम बनेगा। लेकिन अब इसका नाम हम और क्या लिख सकते हैं, क्योंकि इस केस में लाइन का नाम पड़ गया बी ए, क्योंकि बी से स्टार्ट कर रहे थे और ए पर एंड कर रहे थे, तो मैं क्या लिख सकती हूँ, fore bearing of line, fore bearing of line B A, मतलब बी अगर हमारा स्टार्ट पॉइंट है वहाँ नॉर्थ को रेफरेंस मानकर जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल होगा वो बन गया थीटा टू। अगर मैं लिखना चाहूँ यहाँ पर back bearing of line B A, वो किसके बराबर आ जाएगा, थीटा वन के बराबर आ जाएगा। तो मतलब आपको क्या ध्यान रखना है कि सर्वे का वर्क जो है वो कहाँ से शुरू किया है, फर्स्ट पॉइंट क्या है, सेकंड पॉइंट क्या है। तो फर्स्ट और सेकंड पॉइंट पे डिपेंड कर जाता है कि हम फोर बियरिंग और बैक बियरिंग कैसे लिखते हैं, और इन दोनों का जो डिफरेंस अगर मैं निकालूं वो 180 आ रहा है, तो इसका मतलब कोई भी एरर नहीं है एंगल को मेजर करने में, ठीक है। नहीं आदिल, हमेशा हम जो एंगल मेजर करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज की बात सिर्फ क्वाड्रेंटल बियरिंग में आएगी, इसके अलावा जहाँ भी एंगल मेजर होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही होगा, ठीक है। अब देखिए, तो अब मैंने क्या बोला, यहाँ डेफिनेशन क्या लिखी है, bearing of line measured in the direction of progress of the survey line, कि अगर आप प्रोग्रेस ए से बी की तरफ बढ़ रहे हो, जिस डायरेक्शन में बढ़ रहे हो उसी डायरेक्शन में जो एंगल मेजर किया है वो फोर बियरिंग हो गई, ठीक है। अगर उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एंगल मेजर कर रहे हो तो वो उसका बैक बियरिंग हो गया। तो सबसे पहली चीज जो मुझे फोर बियरिंग और बैक बियरिंग में क्लियर हुई वो ये थी कि इनको कैसे डिफाइन करना है। अब यहाँ से जो सवाल पूछा जाता है, दो सवाल है आपको याद रखना है। अगर आपको क्वेश्चन में फोर बियरिंग गिवन है, अगर आपको क्वेश्चन में फोर बियरिंग गिवन है और आपको बैक बियरिंग निकालना है, तो फोर बियरिंग मतलब एंगल दिया होगा, दो केसेस होंगे, एंगल 180 से कम हो सकता है, 180 से ज्यादा हो सकता है। अगर एंगल 180 से कम दिया है तो बैक बियरिंग कैसे निकालोगे, फोर बियरिंग में 180 डिग्री को ऐड करके। अगर 180 से ज्यादा है तो बैक बियरिंग कैसे निकालोगे, जो भी फोर बियरिंग है उसमें 180 को माइनस करके। अब आपको जो एंगल दिया है, मान लो फोर बियरिंग का, वो 180 से कम दिया है, जितना वो 180 से कम है उतना 180 ऐड कर देंगे, क्योंकि हम चाहते हैं इन दोनों का डिफरेंस हमेशा क्या रहे, 180। अगर 180 से ज्यादा है तो उसमें 180 माइनस कर देंगे। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल आपको बोला है fore bearing of a line is equals to 60 degree, क्या आप मुझे इसका बैक बियरिंग बता सकते हैं? बताओ। आपको कुछ नहीं करना, आपने क्या देखा, गिवन वैल्यू 180 से कम है, तो आपने देखा गिवन वैल्यू 180 से कम है तो बैक बियरिंग किसके बराबर कर दोगे, 180 प्लस 60 के बराबर। और अगर दूसरा केस ऐसा है, आपको बोला कि fore bearing of line, fore bearing of a line is मान लीजिए 230 डिग्री, तो calculate the back bearing of line. तो बैक बियरिंग ऑफ लाइन कैसे निकालेंगे? आप बोलेंगे मैम गिवन वैल्यू 180 से ज्यादा है, 180 से ज्यादा है तो एक काम करो इस वैल्यू में 180 को माइनस कर दो। तो जैसे आपको फोर बियरिंग दिया है, बैक बियरिंग निकालना है, आप क्या चेक करोगे कि वैल्यू 180 से कम है या 180 से ज्यादा है। सेम केस वैलिड है, अगर सेम फॉर्मूला आपको लगाना है, अगर मुझे यहाँ पर बैक बियरिंग गिवन होता और मुझे फोर बियरिंग निकालने के लिए बोला होता, तो आप बिल्कुल सेम ऐसे ही चेक करोगे कि वैल्यू 180 से कम है या 180 से ज्यादा है। तो ये तो था कि अगर वैल्यू मुझे किस फॉर्म में दी हो, अगर मुझे एंगल सारे होल सर्कल बियरिंग में दिए हो तो मैं आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकती हूँ। लेकिन अगर क्वाड्रेंटल बियरिंग में दे दिया तो, अगर मुझे क्वेश्चन क्वाड्रेंटल बियरिंग में दे दिया तो क्या मैं निकाल सकूंगी? कैसे कैलकुलेट करेंगे उस केस में फोर बियरिंग और बैक बियरिंग? अगर एंगल क्वाड्रेंटल बियरिंग में दे दिया तो फोर बियरिंग बैक बियरिंग कैसे निकालेंगे? जैस-, जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल आपको बोला fore bearing of a line is north 30 degree west. आपको पता है क्या करना है? आपको अपना जो यहाँ एंगल दिया है उसको सीधा सीधा सेम कॉपी कर दो। 30 दिया है 30 लिख दिया, कोई चेंज नहीं आएगा। नॉर्थ को उसकी ऑपोजिट वाली साइड से रिप्लेस कर दो, तो नॉर्थ को किससे रिप्लेस कर दूंगी? साउथ से। नॉर्थ को किससे रिप्लेस कर दूंगी? नॉर्थ रिप्लेस हो जाएगा साउथ से। वेस्ट को किससे रिप्लेस कर दूंगी? ईस्ट से। तो वेस्ट को किससे रिप्लेस कर दिया? ईस्ट से। तो ये क्या आ गई उसकी बैक बियरिंग। तो आपको क्या करना है, सिर्फ ऑपोजिट डायरेक्शन को रिप्लेस कर देना है, एंगल को सेम रहने देना है। अब फॉर एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन में बैक बियरिंग दिया है, आपको बैक बियरिंग दिया है साउथ 40 डिग्री वेस्ट, क्या आप मुझे इसका फोर बियरिंग बता सकते हो? अगर साउथ 40 डिग्री वेस्ट मुझे बैक बियरिंग दिया है, क्या आप मुझे इसका फोर बियरिंग निकाल कर बता सकते हो? और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपके SSC JE exam में आ रखे हैं, बताइए जरा। हाँ, सिर्फ आपको चेंज क्या करना है, नॉर्थ को साउथ से, ईस्ट को वेस्ट से। अगर वेस्ट है तो ईस्ट से रिप्लेस कर दो, तो यहाँ पर यस बिल्कुल, साउथ को नॉर्थ लिख दीजिए, एंगल को 40 डिग्री लिख दीजिए और वेस्ट को ईस्ट लिख दीजिए, तो ये नॉर्थ 40 डिग्री ईस्ट। तो यहाँ से हमने क्या सीखा कि वन वन मार्क का क्वेश्चन मिलेगा आपको यहाँ से exam में कि कैसे हम लोग कन्वर्जन करेंगे अगर हमें ये देखना हो कि फोर बियरिंग दिया है तो बैक बियरिंग कैसे निकालना है उस पर्टिकुलर एंगल का। अब अभी हम लोग क्या सीख रहे थे, हम ये सीख रहे थे कि भाई इस केस में अगर हम इस लाइन को आगे बढ़ा देते हैं तो फोर बियरिंग और बैक बियरिंग के बीच का एंगल कितना रहना चाहिए हमेशा, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग के बीच का एंगल हमेशा 180 रहना चाहिए। लेकिन अगर इस थीटा वन को निकालने में या इस थीटा टू को निकालने में थोड़ा भी एरर आ गया तो ये 180 नहीं बनेगा, क्योंकि मैम अगर आप अगर इसी सेम व्हाइट वाली लाइन को इसकी बजाय इधर की तरफ थोड़ा सा शिफ्ट कर देते, अच्छा ये लाइन नहीं सेलेक्ट हुई, अगर इसको भाई यहाँ की तरफ सेलेक्ट कर देते तो ये जो डिफरेंस था ये तो मेरा एरर आ जाता है यहाँ पर, 180 के बराबर तो आना ही नहीं था। तो यहीं से मेरा जो टॉपिक लोकल अट्रैक्शन का है वो लोकल अट्रैक्शन यही पॉइंट बोलता है आपको। क्या बोलता है? It is the attraction of magnetic needle to the magnetic field. हुआ क्या, मैं साइट पर गई, साइट पर गई, मैंने अलग अलग स्टेशंस पर कंपास रखा, अपने एंगल मेजर करके आ गई। जब मैं साइट पर प्रेजेंट हूँ और मैंने सारी एंगुलर मेजरमेंट ले ली, तो मैं साइट पर जब नीडल जो डायरेक्शन दिखाएगी क्या मैं उस पर भरोसा करूँगी? नीडल ने जो डायरेक्शन दिखाई मैं उस पर भरोसा करूँगी ना कि वही मेरा मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ होगा, हमारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है उस पर भरोसा ना करने के। तो नीडल जो डायरेक्शन दिखाएगी हम उसको भरोसा मानकर ही अपना वहाँ पर एंगल निकाल लेंगे। लेकिन क्योंकि जो मेरी मैग्नेटिक नीडल है, क्योंकि जो मेरी कंपास में जो नीडल लगी हुई है जनरली वो स्टील की बनी होती है, ठीक है, और ये मैग्नेट की चीजों से, मतलब मैग्नेट की वजह से अफेक्ट हो जाती है। आपने अगर काम करते करते वॉच पहनी हुई है, आपने काम करते करते अपने पास फोन पकड़ा हुआ है, जहाँ पर आप सर्वे कर रहे हो आसपास में गाड़ियाँ हैं या फिर वहाँ पर इलेक्ट्रिक वायर्स जा रही हैं, ये सारी चीजें मेरी मैग्नेटिक नीडल को क्या कर सकती हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगी। अब आपको पता है एक नीडल के कांटेक्ट में उसके आसपास दूसरी नीडल रख दें तो वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेती है। तो सेम चीज यहाँ पर भी पॉसिबल है। तो अगर मैम ऐसा हो तो हम उन सारे सामान को वहाँ से उठा तो नहीं सकते, किसी की गाड़ी होगी, किसी की इलेक्ट्रिक वायर्स होगी। तो अब मेरा काम ये बनता है कि ये एरर तो हो सकता है मैक्सिमम आए ही आए, तो अगर ये एरर आ रहा है आसपास के मैग्नेटिक सब्सटेंसेस की वजह से, तो इसको बोल दिया लोकल अट्रैक्शन, क्योंकि लोकल जो आसपास चीजें वहाँ प्रेजेंट है वो हमारी नीडल को क्या कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है। इस वजह से आपका जो फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का अगर हम डिफरेंस निकालें, मैंने मॉड का साइन इसलिए लगाया, इसका मतलब होता है अगर वैल्यू माइनस में भी आती है तो आप उसको पॉजिटिव मान लीजिए, अगर वैल्यू माइनस भी आ रही है तो प्लस मान सकते हो। तो फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का अगर मैं डिफरेंस निकालूं, अगर वो 180 डिग्री के बराबर नहीं आता है तो इसका मतलब वो जो पर्टिकुलर स्टेशन है वहां पर लोकल अट्रैक्शन है या फिर उसकी वजह से कोई ना कोई एरर है। तो ध्यान रखिएगा, अगर ये 180 के बराबर नहीं आया तो that station is always affected from local attraction, तो वहां पर हमेशा लोकल अट्रैक्शन है। अगर 180 के बराबर आ गया तो लोकल अट्रैक्शन की प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे एक छोटा सा यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल जैसे हम लगा रखा है, अभी तो आपका मेंस का पेपर नहीं होगा तो आपको इतने बड़े क्वेश्चन सॉल्व करने भी नहीं है, लेकिन जैसे मैं यहाँ पर बोलूँ कि फोर बियरिंग दी है और बैक बियरिंग दी है और हमने बहुत सारी अलग अलग लाइंस की एंगल मेजर किए और मुझे क्वेश्चन में ये बोला, अरे नोट्स में पीडीएफ पूरा मिल जाएगा, जितनी चीजें यहाँ पर लिखी है वो सारा आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। बिल्कुल इंक्लूडेड एंगल भी आपको समझा दूंगी और ये गारंटी है अगर आज अच्छे से इंक्लूडेड एंगल समझ लिया तो आपका इंक्लूडेड एंगल का डाउट भी आज के आज सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो बस इसके बाद इंक्लूडेड एंगल ही शुरू करने वाले हैं। तो अब मेरे मुझे बोला जाएगा कि कौन से स्टेशंस हैं जहां पर लोकल अट्रैक्शन नहीं है। मुझे क्या करना होगा उस क्वेश्चंस में, मुझे फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को माइनस करना है। अब इतने बड़े बड़े एंगल को माइनस करने से पहले मुझे क्या देखना है, अगर exam में ऐसा कोई टेबल आया तो आप सबसे पहले उसके मिनट्स वाली चीज देखो कि कहाँ से जीरो बन रहा है, किस केस में जीरो बन रहा है, आप सबसे पहले वो चेक करो। तो मैम यहाँ पर जीरो बन रहा है थर्टी फाइव थर्टी फाइव, आपको बाकी में पता चल रहा है यहाँ फिफ्टी आ रहा है फाइव, ये एक सौ अस्सी जीरो नहीं बन सकता, यहाँ पचास और पाँच आ रहा है नहीं बन सकता। तो हर एक को प्लस माइनस करने नहीं बैठना है, आपको टाइम लग जाएगा ज्यादा। आपको क्या चेक करना है कि किसके मिनट्स जो हैं वो पहले जीरो बन रहे हैं। तो जिस पर फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को माइनस करके वैल्यू 180 डिग्री बन जाएगी, तो बोथ सी और डी स्टेशन, इसमें क्या बोलूंगी, these are free from local attraction, these are free from local attraction. तो लोकल अट्रैक्शन से फ्री है। जो लोग पीडीएफ चाहते हैं, एक तो आप पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड कर सकते हो, एक पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड कर सकते हो, और दूसरा ये मेरा टेलीग्राम चैनल है सिमरन मैम पीडब्ल्यू, यहाँ पर भी कुछ ना कुछ लोग आपको पीडीएफ शेयर कर देते हैं, ठीक है। नहीं तो आप engineers wallah चैनल जाई पर सेलेक्ट करिए पीडब्ल्यू में जाकर, वहाँ SSC JE crash course मिलेगा और वहाँ भी सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। ओके, तो मैंने क्या बोला कि जहां जीरो, जहां पर 180 डिग्री आ रहा है that are free from local attraction, बाकी सारे स्टेशंस में क्या है, कोई ना कोई एरर जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये लोकल अट्रैक्शन की कहानी है, समझ गए सब लोग। अब देखिए जैसे फोर बियरिंग और बैक बियरिंग से रिलेटेड जो कुछ SSC JE के क्वेश्चंस आए हैं, क्या पहले उनको सॉल्व कर लिया जाए एक बार।
फोर बियरिंग एक काम करते हैं, पहले इंक्लूडेड एंगल वाली जो प्रॉब्लम है एक बार हम उसको कर लेते हैं और इंक्लूडेड एंगल को समझने के बाद आपको मैं एक साथ ही क्वेश्चंस करवा दूंगी, ठीक है, क्योंकि इंक्लूडेड एंगल को समझने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इंक्लूडेड एंगल को समझने में ज़्यादा टाइम तब नहीं लगेगा अगर आपको फोर बियरिंग बैक बियरिंग समझ में आई है। ये बताओ फोर बियरिंग बैक बियरिंग समझ में आया? <coughs> अगर ये समझ आया है तो आपको इंक्लूडेड एंगल समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखो इंक्लूडेड एंगल के बारे में जो मेन बातें याद रखनी है वो क्या है कि जो इंक्लूडेड एंगल होगा इसकी डेफिनेशन ये बोलती है कि इसको जब आप मेजर करोगे हमेशा कैसे मेजर कर रहे हैं, from previous line to next line. पहली बात क्या है, from previous line to next line, ठीक है। अब देखिएगा एक ए बी लाइन मैंने यहां पर बना दी, ध्यान से देखना, और एक बी सी लाइन ऐसे बना दी। ये ए बी लाइन है, ये बी सी लाइन है। मैंने क्या बोला, इन दोनों लाइंस के बीच में कोई एंगल बनेगा उसको इंक्लूडेड एंगल बोलूंगी। अब इन दोनों लाइंस के बीच में किस एंगल को बोलूं, previous line to next line, A B line previous है, बी सी नेक्स्ट लाइन है। क्या previous line to next line green colour का एंगल बन सकता है? बताइए, वन एंगल बन सकता है यहाँ पर। क्या previous line to next line second angle बन सकता है? यस और नो। वन भी बन सकता है, सेकंड भी बन सकता है, दोनों में से कोई भी एंगल बन सकता है इंक्लूडेड एंगल। तो अभी मेरी स्टेटमेंट कंप्लीट नहीं हुई, previous line to next line measure करना है। अगर बाहर बन रहा है तो इसको एक्सटर्नल बोल देंगे, एक्सटर्नल बोल देंगे। अगर अंदर बन रहा है दोनों के तो इंटरनल बोल देंगे, ठीक है, तो इंटरनल बोल देंगे। पर इन दोनों में से कौन सा लेना है? तो previous line to next line, आगे मैं मेंशन कर रही हूं डायरेक्शन, एंगल को मेजर करने की डायरेक्शन क्या रहनी चाहिए, एंगल को मेजर करने की डायरेक्शन रहनी चाहिए क्लॉकवाइज। अब बताओ प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कौन सा एंगल बन रहा है यहाँ, वन वाला या टू वाला, एक्सटर्नल बन रहा है या इंटरनल? क्लॉकवाइज अगर मैं बात करूं डायरेक्शन, तो क्लॉक घड़ी किस डायरेक्शन में चलती है, तो कौन सा एंगल बन रहा है इंक्लूडेड एंगल यहाँ, एक्सटर्नल बन रहा है या इंटरनल बन रहा है? क्लॉकवाइज में वन बन रहा है। ये पिछली लाइन है, ये अगली लाइन है, यहां से चलते जाइए तो क्लॉकवाइज में चलोगे तब यहां पहुंचोगे। तो इसका मतलब यहां पर इंक्लूडेड एंगल कौन सा बना, एक्सटर्नल इंक्लूडेड एंगल, ठीक है। अगर दूसरा केस बनाऊं, ये मेरा एक लाइन है और यहां से मैंने शुरू किया, ये ए बी और सी। अब ए बी सी से ही पता चल जा रहा है, ए बी मेरी प्रीवियस लाइन है, बी सी मेरी नेक्स्ट लाइन है। देखिए जरा, अब मेरा एंगल कौन सा बनेगा included angle, previous line to next line.
अब previous line to next line मेरा एंगल कौन सा बनेगा? Previous line to next line मेरा एंगल क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये वाला थीटा जो है इंटरनल एंगल बनेगा। प्रीवियस से नेक्स्ट पे जाना है और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रहना है। समझ आया, समझ आई बात? प्रीवियस से नेक्स्ट में जाना है और आपको हमेशा जो डायरेक्शन कंसीडर करनी है वो डायरेक्शन क्या रहनी चाहिए? डायरेक्शन हमेशा हमारी क्लॉकवाइज रहनी चाहिए। ये बात क्लियर हो गई सबको? अब देखिए, अब यहाँ पर बात करते हैं, ये तो समझ में आ गया मुझे। अब मैम ये डायग्राम से हम चीजें सॉल्व करने में थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। अगर कोई सिंपल सा फॉर्मूला मुझे पता चल जाए इंक्लूडेड एंगल प्रॉब्लम सॉल्व करने का, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। हो जाएगी कि नहीं बोलो ज़रा? अगर एक सिंपल फॉर्मूला मैं आपको बता दूं तो वहां से आप इंक्लूडेड एंगल को ज़्यादा आसानी से सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि जब आप डायग्राम बनाते हो और एंगल की प्रॉपर्टीज को पढ़ते हो ना, तो वहां से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में <coughs> ज्यादा डाउट रहता है। एक मिनट दीजिए। अब एक फॉर्मूला देखिए, हमेशा क्लॉकवाइज चलेंगे, बिल्कुल हमेशा क्लॉकवाइज चलेंगे, ठीक है। देखिए तो आपका जो इंक्लूडेड एंगल है, इंक्लूडेड एंगल किसके बराबर होता है? फॉर्मूला लिख रही हूँ, ये फॉर्मूला हर जगह काम आ जाएगा। Fore bearing of next line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line. हमेशा आप इस फॉर्मूला को अप्लाई कर सकते हो इंक्लूडेड एंगल को निकालने के लिए, कभी भी, ठीक है। अब कैसे अभी हम अप्लाई करके सीखेंगे। अच्छा, अगर ये वैल्यू निकालें हम, और इफ, इफ जो मेरा एंगल निकल कर आया, इफ एंगल इज नेगेटिव, अगर वैल्यू मेरे पास नेगेटिव निकल कर आई तो क्या करिए, ऐड कर दीजिए उसमें 360 डिग्री। ऐड क्या कर दीजिए उसमें 360 डिग्री। अगर मेरे पास कोई वैल्यू, वैल्यू ग्रेटर देन 360 डिग्री निकल कर आई, क्योंकि मेरा एंगल 360 डिग्री से ज़्यादा या नहीं हो सकता, अगर वैल्यू 360 डिग्री से ज़्यादा निकल कर आई तो उसमें क्या कर दो, माइनस कर दो 360 डिग्री को। ये दो बातें साथ में याद रखनी है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। Included angle fore bearing of next line minus back bearing of previous line, और एंगल अगर नेगेटिव है, अगर एंगल नेगेटिव है तो वो हमारा उसमें आपको क्या करना है, 360 डिग्री ऐड कर देना है। अगर एंगल आपका 360 डिग्री से ज्यादा है तो 360 माइनस कर देना है। अब आप बोलेंगे अभी ज्यादा चीजें क्लियर नहीं हुई, जैसे एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। आपको बोला fore bearing of a line A B is 50 degree, ठीक है, एंड, uh, मान लेते हैं fore bearing of, fore bearing of line B C is 120 degree.
देन आगे क्या लिखा हुआ है? कैलकुलेट द इंक्लूडेड एंगल। आगे क्या मेंशन किया है? कैलकुलेट द इंक्लूडेड एंगल। अब इस एंगल इंक्लूडेड एंगल को निकालना है। ए बी मेरा प्रीवियस लाइन होगा, बी सी मेरा अगला लाइन होगा। ए बी मेरी प्रीवियस लाइन होगी, बी सी मेरी नेक्स्ट लाइन होगी, ठीक है। अब देखिए, अब मैं यहाँ पर फॉर्मूला लगाती हूँ, फॉर्मूला लगाती हूँ। फॉर्मूला क्या है? Fore bearing of next line, fore bearing of next line minus back bearing of A B, back bearing of A B. तो फोर बियरिंग ऑफ बी सी कितनी है? 120 degree minus back bearing of A B निकालना है। दिया क्या है क्वेश्चन में? फोर बियरिंग। क्या आप इसका बैक बियरिंग निकाल सकते हो? बताना जरा। अभी गलत फलत आंसर मत करो, पहले ध्यान से सुन लो। क्या आप इसका बैक बियरिंग निकाल सकते हो अगर फोर बियरिंग दिया है? बिल्कुल निकाल सकते हैं मैम। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? गिवन वैल्यू 180 से कम है तो इसमें हमें 180 डिग्री को ऐड करना पड़ेगा। इसमें आपको 180 डिग्री को ऐड करना पड़ेगा। ये फोर बियरिंग दिया है, पिछली लाइन का बैक बियरिंग चाहिए होता है। फोर बियरिंग दिया है। अब बताओ, हाँ तो आपने 70 डिग्री कैसे बता दिया? पीडीएफ के लिए अभी एक मिनट रुक जाइए, क्लास को एंड होने दीजिए, पूरा प्रोसीजर बता दूँगी, ठीक है। बीच में बार बार पीडीएफ बार बार नहीं बता सकती, तो आप पिछली क्लास भी देखेंगे, वहां भी मैंने बता रखा है। एक मिनट रुक जाइए, क्लास को एंड करने तक लास्ट में बता दूँगी। तो ये वैल्यू कितनी निकल कर आ रही है? माइनस एक सौ दस डिग्री। ये वैल्यू कितनी निकल कर आ रही है? माइनस एक सौ दस डिग्री। तो ये नेगेटिव में आया, <coughs> तो हम इंक्लूडेड एंगल कैसे निकालेंगे अगर वैल्यू नेगेटिव आती है? तो माइनस एक सौ दस डिग्री प्लस इसमें क्या कर दूँगी? 360 डिग्री। तो वहाँ से मेरे पास क्या निकल कर आ जाएगा? इंक्लूडेड एंगल का आंसर, ठीक है। तो माइनस एक सौ दस डिग्री <coughs> प्लस 360, तो ये मेरे पास बन जाएगा 250 डिग्री। ये मेरे पास बन जाएगा 250 डिग्री। तो ये मेरे पास आंसर आ गया। अब मेरे अब एग्जामिनेशन में होता क्या है, जो ज्यादातर देखा गया है एग्जामिनेशन में ये देखा गया है कि आपको देखो यहाँ कैसे ऑप्शंस मिलेंगे। जैसे मैंने इस क्वेश्चन में ऑप्शन दिया 110 डिग्री, 100 डिग्री, 70 डिग्री और 50 डिग्री। आपको सवाल यही सेम पूछा गया और ऑप्शंस ये मिले। अगर ये ऑप्शंस मिले तो आपको कौन सा आंसर करेक्ट करना होगा exam में? अगर ये जो मैंने यहाँ चार ऑप्शंस लिखे हैं ये मुझे exam में मिलते हैं तो क्या आंसर करना होगा बताओ। अब बात ये आती है कि कई बार ना ये 250 मिलता ही नहीं है, जो ज्यादातर देखा गया है एसएससी में भी, ईएससी प्री में भी। तो आप वहाँ पर अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन को देखकर 110 कर दोगे। लेकिन अगर 110 की जगह यहाँ पर डी ऑप्शन में 250 लिखा होता तो आप सही आंसर क्या करते? 250, क्योंकि वैल्यू माइनस आ रही थी, आपने उसमें 360 ऐड किया। क्लियर हो गया? उसमें 360 ऐड किया। ओके।
ठीक है, आई होप आपको ये चीज थोड़ी पता चल गई होगी। अ-, अभी हम इसके और थोड़े से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। मैं आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। दोनों में डिफरेंस में किसमें डिफरेंस नहीं समझ में आया? मैं बोल रही हूँ कि अगर यही सवाल आता और इसमें क्वेश्चन में पूछा जाता कि बताओ इंक्लूडेड एंगल कौन सा होगा, अब ये माइनस में आया था आंसर, तो आपको अगर 250 ऑप्शन में ही नहीं दिख रहा है तो आप इसको 110 डिग्री अपना आंसर बताओगे, ये बोल रही हूँ, ठीक है। 110 डिग्री इसको अपना आंसर बताओगे, ये बोलना चाह रही हूँ। अगर आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया होता 100 डिग्री, आपके पास 70 डिग्री, 250 डिग्री और एक ऑप्शन 110 डिग्री होता, तो आप इसमें कौन सा आंसर करेक्ट करते? अब दोनों ऑप्शंस दिए हैं, माइनस 110 वाला या 250 वाला, तो मैम आप 250 को सही करके आते, ठीक है, क्लियर है। ऑप्शन नहीं मिलने पर नेगेटिव वाले को आंसर को सही कर देना है। क्लियर हो गया सबको? वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन ही है, बस एंगल हम नेगेटिव में मेजर करते नहीं है, एंगल हम नेगेटिव में मेजर नहीं करते हैं, ये बात का ध्यान रखना। तो प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन में जब भी आप एंगल मेजर करोगे, अगर वो वैल्यू माइनस आ रही है और उसमें 360 मिलाना पर, पड़ रहा है तो वो वैल्यू बढ़ जा रही है ना जब 360 उसमें ऐड कर रहे हो, क्यों? बाकी आप बोल रहे हो कि आपको एंगल कौन सा है ये कैसे पता चलेगा? देखो जरा, एंगल ए बी 50 डिग्री है तो पहले क्वाड्रेंट, आप अपने डाउट्स को दिमाग से निकाल दिया करो जब नई चीज सीख रहे होते हो। जब नई चीज सीख रहे हो तो इसका मतलब हो सकता है अगर आप इसको नए तरीके से सीखो तो पुराने जो डाउट्स हैं, साइड हैं अगर, तो हो सकता है यहाँ से आप आपके सवाल अब आसानी से बन जाए। आप उन्हीं चीजों को भी याद रखते हो और इसको भी याद रखते हो तो फिर वो कैसे साथ में आप बैलेंस करवाओगे चीजें। तो इसलिए आप जब नई चीज सीखने बैठो तो दिमाग को खाली करके बैठो। अब अगर आप सवाल करोगे, प्रीवियस ईयर करोगे, तो पुराना दिमाग ना चला के इसको, इससे क्वेश्चन करना, देखना और मुझे बताना कि आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितने सवाल आपने सॉल्व किए। अब देखिए ये 50 डिग्री है, अगली वैल्यू 120 डिग्री है तो ये 120 डिग्री है। प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन एंगल क्या बनना चाहिए, एक्सटर्नल एंगल। जब मैंने यहाँ से वैल्यू निकाली वो माइनस आई, तो इसका मतलब माइनस आई तो 110 डिग्री वो माइनस का ये आया होगा। तभी मैंने जब ये बड़ा वैल्यू निकालनी थी तो 360 में जब 110 माइनस करूँगी तो बाहर का एंगल बना होगा, तो एक्सटर्नल बन गया। अगर इंटरनल पूछा होगा तो ये <coughs> 110 होगा। मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि अगर क्वेश्चन में पूछा हो कैलकुलेट द इंक्लूडेड एंगल, तो इंक्लूडेड एंगल आपको यहाँ से निकालना है। बात सिंपल है, ठीक है, सिर्फ ये फॉर्मूला आपको लगाना है। अब मैं इसके सवाल करवा लेती हूँ आपको थोड़े से, ताकि आपको डाउट्स ना रहे बाद में, ठीक है।
कई बार देखिए क्या होता है, इंक्लूडेड एंगल दिया होता है, fore bearing of next line पूछी होती है, पिछली लाइन की बियरिंग दी होती है, वो सवाल भी मैं लेकर आई हूँ। क्या इसी सेम इक्वेशन से मैं वो क्वेश्चन भी कर सकती हूँ? मैम ये अगर दिया हो, ये दिया हो, क्या तीसरी चीज निकाल सकते हो? बोलो जरा। ये दो दिए होंगे तो तीसरा निकाल लोगे। चलो अब, अब सवाल करेंगे तो अपने आप समझ जाओगे जितने हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे अभी, ठीक है। देखना जरा, पहले मैं इंक्लूडेड एंगल के ही क्वेश्चंस करवा देती हूँ। इस सवाल को देखिए, क्या बोला है कि फोर बियरिंग, मैं पोल साथ में स्टार्ट करूंगी और जो सॉल्व कर पाए, अब देखो जल्दबाजी में नहीं करना है, जो समझाया है कॉन्सेप्ट उसको अप्लाई करने की कोशिश करनी है, है ना। Fore bearing of a line is given, included angle is given. Same problem जो अभी मैंने आपको बताई, पूरी इक्वेशन लिख लीजिए इंक्लूडेड एंगल की, जो अभी फॉर्मूला बताया। Included angle is equals to, included angle is equals to fore bearing of next line minus back bearing of previous line. Fore bearing of next line minus back bearing of previous line. Included angle किसके बराबर होगा? Fore bearing of line AB is 100 degree, included angle is also 100 degree. तो एक काम करते हैं, included angle is 100 degree, calculate the fore bearing of next line, मतलब नेक्स्ट लाइन मेरे पास BC है और माइनस AB की फोर बियरिंग दी हुई है। यहाँ फॉर्मूला में क्या लिखते हैं प्रीवियस लाइन का? बैक बियरिंग। ये क्या दिया है? Fore bearing. फोर बियरिंग अगर AB का 100 डिग्री है तो मुझे बताओ इसका बैक बियरिंग कितना होना चाहिए? अगर फोर बियरिंग AB का 100 डिग्री है तो इसका बैक बियरिंग बता दो जल्दी से कितना होना चाहिए। मैम बैक बियरिंग होना चाहिए 100 प्लस 180, क्योंकि गिवन वैल्यू 180 से कम है, होना चाहिए कि नहीं? तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकती हूँ, 100 डिग्री में 180 मिलाना पड़ेगा अगर मुझे बैक बियरिंग निकालना है। तो यहाँ से मैं क्या करूंगी, 100 डिग्री इधर रहेगा, फोर बियरिंग ऑफ बीसी ये आएगा, माइनस 280 डिग्री इधर आ जाएगा। तो इसका मतलब मैम अगर आप फोर बियरिंग ऑफ बीसी निकालते हो तो वो कितना बन रहा है, 100 प्लस 280 डिग्री विच इज 380 डिग्री। अब मुझे एक बात बताइए, मैंने क्या बोला था, जब भी एंगल 360 से ज्यादा आएगा तो क्या करना है, जब भी एंगल, ये कर रहे हो ऑप्शन ए में गलती अभी भी, जब भी एंगल 360 से ज्यादा आएगा तो क्या करना है, जब भी एंगल 360 से ज्यादा आएगा इसको माइनस किससे कर देना है, 360 डिग्री से, क्योंकि एंगल 360 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो 360 से ज्यादा आया तो 360 से माइनस करके मेरे पास वैल्यू कितनी बन गई, 20 डिग्री बन गई। तो 20 डिग्री मेरे पास क्या होना चाहिए इसका करेक्ट आंसर। गलत भी हुआ कोई बात नहीं, समझ आ गया क्या करना है। अगर अभी गलती हो भी गई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर हो गया ऑप्शन बी कैसे करना है इसका सही। तो सही आंसर हम यहाँ पर क्या मार्क करेंगे, देखते जरा कितने लोगों ने सही दिया है। 80% ने सही दिया है, ये अच्छा इंप्रूवमेंट है आप लोगों में। अगला सवाल इसी तरह का है, सेम जो अभी करवाया सेम वही क्वेश्चन है, थोड़ी सी चीजें अलग हैं। तो अब मैं एक्सपेक्ट करूंगी कि मैक्सिमम लोग इसका आंसर सही कर पाएंगे क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं। चलिए मैं स्टार्ट कर रही हूँ, 45 सेकेंड्स दे रही हूँ सॉल्व करने के लिए। अब बताएंगे कि यहाँ पर इस टाइप का क्वेश्चन आप कैसे सॉल्व करते और क्या इसका आंसर होना चाहिए। ठीक है, 360 माइनस करना पड़ेगा ना, 380 डिग्री कैसे बता दोगे एंगल आप? इंटरनल एक्सटर्नल आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा जब आप इस फॉर्मूला से सवाल करोगे। अगर आप इस फॉर्मूला से सवाल करोगे तो आपको इंटरनल एक्सटर्नल सोचना ही नहीं पड़ेगा और ना ही डायग्राम बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी, क्योंकि ये एक ट्रिक है जिससे आप आसानी से सवाल कर पा रहे हो। ठीक है, अब देखिए क्या है, fore bearing of a line A B. मुझे पता है कि इंक्लूडेड एंगल किसके बराबर होता है, fore bearing of next line minus back bearing of previous line, जो कि मेरे पास ए बी के बराबर है। तो इंक्लूडेड एंगल क्या मुझे क्वेश्चन में दिया है, बिल्कुल दिया है, ये बन गया 40 डिग्री। तो fore bearing of next line, BC line की फोर बियरिंग कितनी है, आ, ये हमें निकालनी है। तो fore bearing of BC minus back bearing of A B कितना आ जाएगा मैम, ए बी की वैल्यू हमें 330 डिग्री दी है, इसमें 180 डिग्री को माइनस कर देंगे तो बैक बियरिंग मिल जाएगा। क्योंकि गिवन वैल्यू 180 से ज़्यादा है तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, फोर बियरिंग ऑफ बीसी। क्या ये वैल्यू 360 से ज़्यादा आ रही है? क्या ये वैल्यू भी 360 से ज़्यादा आ रही है? अब आंसर चेंज कर रहे हो, कुछ लोग ऑप्शन ए बता रहे हैं, कुछ बी बता रहे हैं, कुछ सी बता रहे हैं। हाँ, एक आंसर बताइए कितना आएगा। तो ये वाली वैल्यू मेरे पास 150 आ जा रही है, तीन सौ, एक सौ नब्बे आ रहा है। अच्छा देखो ये आ रहा है हमारे पास 150, तो एक काम करते हैं इसको यहाँ रहने देते हैं, ये 40 डिग्री इधर आ जाएगा प्लस 150 आ जाएगा, तो ये वैल्यू मेरे पास 190 के बराबर आ रही है। तो करेक्ट आंसर 190 होगा, क्योंकि ये वैल्यू 360 से ज़्यादा नहीं है तो मैं सही आंसर क्या कर दूंगी, ऑप्शन ए कर दूंगी। अरे 150 तो ये आया है, आपसे पूछा क्या है, fore bearing of line BC, Fore bearing of BC, तो करेक्ट आंसर इज 190 डिग्री, सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए। तो थोड़े से क्वेश्चंस मैंने प्रैक्टिस करवाए, थोड़े अपने एंड से करना है, ठीक है, थोड़े अपने एंड से ट्राई करनी है और फिर देखना है कि क्या कर पा रहे हो सॉल्व या नहीं कर पा रहे हो। आगे बढ़िए जरा, अगले सवाल पर देखिए। अगले सवाल डायग्राम बनाने के लिए बोल रहे हो तो एक डायग्राम वाला क्वेश्चन देख लेंगे। <coughs> इस सवाल को देखिए, अब इसमें लिखा नहीं है कि इंक्लूडेड एंगल बना आपको निकालना है, आपको बोला है compute the angle between the lines A B and A C और इनकी रिस्पेक्टिव बियरिंग्स दे रखी है। SSC JE 2013 में पूछा गया है, ठीक है। तो आपको रिस्पेक्टिव बियरिंग्स दे रखी है, आपको क्या निकालना है, इन दोनों लाइंस के बीच का एंगल। अब मैं इसको करवाऊंगी एंगल बनाकर। आदित्य ने बहुत बार कह दिया एंगल बनाइए, वैसे आपको exam में एंगल बनाने की जरूरत नहीं है और इतना टाइम भी नहीं है कि आप एंगल की प्रॉपर्टीज वहां पर लगाते रहो, इसीलिए आपको वो बता रही हूँ जहां से ज्यादा से ज्यादा टाइम बच सकता है, है ना। अब आपकी मर्जी है आपको क्या अप्लाई करना है exam में जाकर। बताइए जरा इसका आंसर कैसे निकालेंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने क्या किया, angle between the line A B and A C, A point दोनों का सेम है। अगर मैं यहाँ पर ए बी लाइन दिखाऊं तो ए बी लाइन की बियरिंग कितनी दी है, 52 डिग्री 30 मिनट। कौन सा क्वाड्रेंट होगा, नॉर्थ को रेफरेंस मानकर मैम यहां से आएगा ये 52 डिग्री 30 मिनट पहला क्वाड्रेंट। पहले क्वाड्रेंट में दिखा दूं क्या ए बी लाइन, बोलो जरा। ए बी लाइन को फर्स्ट क्वाड्रेंट में दिखा दूं। अगली लाइन क्या है, ए सी, जिसकी वैल्यू है 328 डिग्री 45 मिनट। कौन सा क्वाड्रेंट होगा ये हमारा, क्या हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में बना दूं इसको, बोलो ये फोर्थ क्वाड्रेंट बना दूं। नॉर्थ से लेकर ये टोटल एंगल जो है ये कितना बन गया, 328 डिग्री 45 मिनट। अब आपसे क्या पूछा है, angle between the lines, included नहीं बोला है, इन दोनों के बीच का एंगल ये निकालना है। तो इन दोनों के बीच का एंगल निकालने के लिए मैम 52 डिग्री 30 तो पता है मुझे, सिर्फ ये वाला एंगल यहाँ कैलकुलेट करना होगा। और ये जो एंगल हमें कैलकुलेट करना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये तो आसान है ना निकालना, क्योंकि इस डायग्राम में जो अभी ये बना हुआ है इसमें एक लाइन का एंगल यहाँ तक का पता है और मुझे पता है पूरा सर्कल 360 बनाएगा। तो अगर मैम इस पूरे 360 डिग्री में से, पूरे 360 डिग्री में से माइनस कर दोगे 328 डिग्री 45 मिनट, तो आपको ये छोटा वाला एंगल मिल जाएगा। मिल जाएगा कि नहीं बोलो जरा। तो आपको क्या करना है, सिर्फ मैम 360 डिग्री <coughs> में से माइनस करना है 328 डिग्री 45 मिनट, तो आपको कौन सा एंगल मिल गया, इसको x बोल दीजिए, x मिल गया, ठीक है, ये माइनस करके आ जाएगा।
इसमें किसको मिला दो? इसमें 52 डिग्री 30 मिनट्स को ऐड कर दो। अगर आप इसमें 52 डिग्री 30 मिनट्स को ऐड कर देते हो तो ये पूरा एंगल आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप मुझे बताओ ये टोटल एंगल कितना आया? मेरे अकॉर्डिंग ये एंगल आपके पास आएगा शायद 83 डिग्री 45 मिनट, शायद चेक कर लीजिए। ऑप्शन डी आ रहा है क्या? ऑप्शन ए आ रहा है या ऑप्शन डी आ रहा है, बताइए। ऑप्शन ए बन रहा है या ऑप्शन डी? डी बन रहा है ना। 52 डिग्री 30 मिनट्स, 360 में से 328 को माइनस करोगे तो इसी के पास ही आंसर मिलेगा। तो correct answer is option D. तो अगर दोनों के बीच एंगल निकालना है, यहाँ पर नेक्स्ट लाइन और प्रीवियस लाइन का बियरिंग जो नहीं दिया था, तो हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन डी। अच्छा, यहाँ सबने ऑप्शन ए कर दिया हुआ है <clears throat> क्योंकि ये वाला एंगल निकालना है ना, ये एंगल कैसे निकालोगे? ये बीच वाला एंगल यहाँ पर टोटल कैसे निकालोगे? एक तो एंगल दिया हुआ है 52 डिग्री 30 मिनट्स, 52 डिग्री 30 मिनट्स, ये वाला एंगल कहाँ से आएगा? ये सॉल्व करके देख लो ना, बोल रहे हैं कैसे कैसे होगा, वही तो समझाया मैंने। अब मैं आपको सिर्फ ये बोल रही हूँ, कैलकुलेशन आप करके बताइए कि कितना आंसर आ रहा है। ऑप्शन ए बन रहा है, ऑप्शन बी बन रहा है, कितना बन रहा है। मेथड मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब आपको एक काम करना है, इस क्वेश्चन को ट्राई करना है, क्या four bearing of next line और प्रीवियस लाइन से क्या आपको एंगल मिल पा रहा है यहाँ पर? अगर मिल पा रहा है तो फिर आप देखना आपकी ट्रिक काम कर जाएगी, ठीक है। क्या करना है आपने, आपके लिए होमवर्क है कि आप इसमें इंक्लूडेड एंगल वाला कॉन्सेप्ट लगाकर चेक करिए कि क्या आप इसमें ये वाला एंगल निकाल पा रहे हैं। अगर निकाल पा रहे हैं तो मतलब ऐसे क्वेश्चंस में ट्रिक काम कर जाएगी। अब देख लेना, अपने आप अप्लाई करके चेक करना, ठीक है। एक ये बियरिंग भी दी है और पिछली लाइन की 328 डिग्री 45 मिनट बियरिंग भी दे रखी है। अच्छा, अब आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो कुछ सवाल मैं आपको कल की क्लास के स्टार्टिंग में करवा दूंगी, है ना, कुछ क्लास की स्टार्टिंग में करवा दूंगी कल। आपका एक काम है कि आपने इंक्लूडेड एंगल की जो प्रॉब्लम्स है उसको अपने एंड से एक बार ज़रूर प्रैक्टिस करना है और आज के आज कोशिश करनी है कि आज के आज आपकी वो प्रैक्टिस हो जाए। ओके, चलिए, तो अब सवाल को देखिए ज़रा, आप इस सवाल को देखिए ज़रा। अरे उसमें मैंने कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं लगाया, पिछले क्वेश्चन में तो मैंने एंगल में निकालने के लिए कोई एंगल का प्रॉपर्टी का भी कॉन्सेप्ट नहीं लगाया। ये वाला एंगल मुझे दिया था, है ना। अब ये वाला एंगल अगर मुझे दिया था पिछले क्वेश्चन में और मुझे यहाँ से ये वाला एंगल भी दिया था, अगर ये थीटा वन है और ये थीटा टू भी दिया हुआ था, मुझे क्वेश्चन में पूछा गया था कि भाई मुझे ये पूरा बीच वाला एंगल बताओ, तो ये पूरा बीच वाला एंगल दो एंगल से मिलके बनेगा, एक यहाँ से लेकर यहाँ तक थीटा वन और यहाँ से लेकर यहाँ तक एक्स, तो थीटा वन प्लस एक्स कर देंगे तो बीच वाला एंगल मिल जाएगा।
अब इसमें प्रॉब्लम ये थी प्रीवियस और नेक्स्ट लाइन मुझे पता नहीं है कौन सी है, क्योंकि इन्होंने ए पॉइंट ही कॉमन दिया था, ए बी और ए सी लिखा हुआ था, तो मुझे नहीं पता ये प्रीवियस लाइन है या ये, इसलिए मैंने इसको इस तरीके से सॉल्व किया। ठीक है, अगर कोई भी एरर नहीं मिले आपको इस क्वेश्चन में, ये पूछा है फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का डिफरेंस कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, तो सही आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी बन जाएगा। तो सही आंसर, अरे पहला सवाल है जो सबने सही दिया है। अच्छा, इस सवाल का आंसर कीजिएगा, SSC JE में पूछा गया है again, the fore bearing of a line is 30 degree, the calculate the back bearing of a line. अगर फोर बियरिंग 30 डिग्री है तो हमारा बैक बियरिंग कितना होगा, फोर बियरिंग 30 डिग्री है तो <coughs> बैक बियरिंग कि, किसके बराबर होगा। हाँ, तो अभी हमने क्या चेक करना है कि हमारा जो गिवन वैल्यू है, SSC JE 2018 में पूछा गया था कि गिवन वैल्यू 180 से कम है या 180 से ज्यादा है, तो अभी 330 आंसर कर रहे हो ना, बहुत ही बढ़िया जा रहे हो जो 330 बता रहे हैं। तो गिवन वैल्यू मेरी 180 से जब कम होती है तो क्या करना पड़ता है बैक बियरिंग निकालने के लिए, 180 में 30 डिग्री आप सिंपल यहाँ पर ऐड कर दोगे और सही आंसर हमारे पास क्या बन जाएगा, 210। ठीक है, करेक्ट आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी। हाँ, सी बनेगा। ये जो डी बताया है जिन लोगों ने, ध्यान से सुनो जो पढ़ाया जा रहा है क्लास में। अब बाकी के जो कुछ सवाल है SSC JE के, कल की क्लास के स्टार्टिंग में करवाऊंगी मैं आप लोगों को, और आज की क्लास में हम इतने टॉपिक्स ही कवर करेंगे। एक काम करना है, इंक्लूडेड एंगल वाली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करनी है बिना डायग्राम के इस फॉर्मूला से। ठीक है, डायग्राम में आपका ही टाइम ज्यादा लगेगा, और आपको पता है exam आपका कितने टाइम का है, <clears throat> तैयारी कर रहे हो तो पता तो होगा ही, आपका 120 मिनट में आपको 200 क्वेश्चंस करने हैं। 120 मिनट में अगर मुझे 200 क्वेश्चंस करने हैं तो स्पीड देख लो आपको क्या चाहिए होगी। तो अगर वहां आप डायग्राम बना के उसकी प्रॉपर्टी को सॉल्व करने लगोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। जो मैंने तरीका बताया उससे सिर्फ आपको क्या करना होगा, प्लस माइनस करना होगा। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि ये जो exam में मुझे 120 मिनट्स मिलेंगे ना, इन 120 मिनट्स में मुझे अपना बेस्ट परफॉर्म करना है। ये जो 120 मिनट मिलेंगे ये मुझे बेस्ट परफॉर्म करना है। और इन्हीं 120 मिनट में अगर आपने ये सोचा ना कि मैंने पहले नहीं पढ़ा था, काश मैं 6 महीना पहले तैयारी कर लेता, अरे पेपर नहीं निकलेगा तो मम्मी क्या बोलेंगे, पेपर नहीं निकलेगा तो वो रिश्तेदार क्या बोलेगा, या मेरा दोस्त क्या समझेगा, ये सारी जो बातें हैं अगर आपने 120 मिनट में सोची तो मतलब आपके 120 मिनट खत्म हो गए। ये 120 मिनट्स में जिसने अपना बेस्ट परफॉर्म कर दिया ना exam में, तो उसके लिए ये पुरानी बातें ही मैटर नहीं करेंगी। ये बहुत ही जरूरी बात बता रही हूँ मैं आपको, उसके लिए ये पुरानी बातें मैटर ही नहीं करेगी कि कौन क्या बोलता है और कौन क्या सोचता है। ये सारी बातें 120 मिनट में आपके दिमाग से बाहर रहनी चाहिए। आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि ये 120 मिनट्स मुझे क्या करने हैं, अपना बेस्ट परफॉर्म करना है। मैंने द, पिछले दस दिन पढ़ाई करी, पिछले एक महीना पढ़ाई करी या नहीं करी, कुछ नहीं सोचना है। सिर्फ 120 मिनट्स में ना लोगों की बातें आपके दिमाग में आनी चाहिए और ना ही कोई और आपने जो इतनी छोटी उम्र में जिम्मेवारियां ले ली है अपने ऊपर वो भी नहीं याद करनी है इस 120 मिनट में, ठीक है। ये आपका वो टाइम है जिसने इस टाइम को सबसे ज्यादा बेस्ट परफॉर्म कर दिया ना, मान लो कि मतलब वो exam निकाल जाएगा। तो ये बहुत ज़रूर है, इम्पॉर्टेंट है। अब पीडीएफ की अगर हाईवे भी मैं पढ़ाऊंगी, हाईवे की क्लासेस भी मैं लूंगी, टेंशन क्यों ले रहे हो, एक एक करके सारे सब्जेक्ट्स चल रहे हैं ना। हाईवे की क्लासेस अभी कुछ टाइम बाद आएगी, इसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट होगा। पीडीएफ आप एक काम करिए, पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड करिए, वहां पर engineers wallah सेलेक्ट करिए, वहां पर आप SSC JE crash course पर जाइए, वहां सारे पीडीएफ मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर ये चीजें नहीं पता चल रही हैं, यहाँ पर आप मुझे टेलीग्राम पर एस कैपिटल लिखिए, जिसको नहीं मिल रहा था चैनल, एस कैपिटल लिखिए, एम कैपिटल लिखिए और पी डब्ल्यू कैपिटल लिखिए, ठीक है। तो अगर आप ये सर्च करोगे टेलीग्राम पर तो आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप आसानी से मिल जाएगा और यहाँ पर भी बहुत लोग शेयर कर देते हैं पीडीएफ, तो यहाँ से भी मिल जाएगा। ऐप में आपको क्लासेस भी मिल जाएंगी जो इससे पहले की क्लासेस हो चुकी हैं, जो यूट्यूब पर क्लासेस हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पीडीएफ मिल जाएगा, ये इधर ढूंढ लीजिए या फिर कुछ लोग यहाँ भी शेयर कर देते हैं, या मैं आपको स्क्रीनशॉट के मीडियम से बता दूंगी कि कहाँ कहाँ आपको ऐप पे जाकर क्लिक करना है। क्लियर है? तो आज की क्लास में जो पढ़ा मैं मानकर चल रही हूँ, आज तो हमने इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर किए हैं इन दो घंटे में कि आपके बहुत क्वेश्चंस प्रिपेयर हो गए। बहुत सारे क्वेश्चंस अगर आप अभी प्रीवियस ईयर के लगाओगे आप आसानी से सॉल्व कर लोगे, है ना। तो अभी की क्लास को फिर हम यहाँ पर एंड करते हैं और लीडर बोर्ड देख लेते हैं। लीडर बोर्ड तो मैं देखना ही भूल गई थी, आज ज्यादा ध्यान हमने पढ़ने पे दिया है ना, आज नाम पे नहीं दिया। अरे वेरी गुड, मुझे लगता है कल भी उत्कर्ष जो है टॉप थ्री पर था। सो उत्कर्ष, उस्मान और राहुल, आप तीनों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप तीनों ने आज की क्लास में टॉप किया है। और इसके अलावा दीपाली शर्मा ने भी इम्प्रूव किया है, वो सेवन्थ रैंक पर आ गई है। आप में से कुछ लोगों के नाम तो याद हो गए हैं, ये राइडर बॉय भी मेरी क्लास में डेली आते हैं, तो कुछ लोगों के नाम याद हो गए, तो बाकी लोगों ने भी अच्छा परफॉर्म करना है। अनिर्बन थोड़ा सा नीचे हो आप, आरती वर्मा आप भी मेरी डेली क्लास में आते हो, प्रतीक सिविल, स्नेहा भी आती है। स्नेहा का नाम मुझे इसलिए याद है क्योंकि इतना बड़ा नाम आपने लिखा हुआ है अपनी प्रोफाइल पर, तो एकदम नजर चली जाती है कि आप भी क्लास में आए हो। ये कैप्टन भी मेरी क्लास में आते हैं, तो कुछ लोगों के तो मुझे नाम याद हो गए हैं जो ज्यादा से ज्यादा आंसर्स देते हैं। चलिए अच्छी बात है। तो आज के हमारे जो टॉप लीडर्स हैं, लीडर बोर्ड पर जो टॉप किया है जिन्होंने, वो है उत्कर्ष, उस्मान और राहुल। तो ऐसे ही अच्छा अच्छा परफॉर्म करते रहिए बाकी की क्लासेस में भी, ठीक है। और कल की क्लास में हम लोग अपना थियोडोलाइट, थियोडोलाइट की सारी इंपॉर्टेंट टर्म्स रिवाइज करेंगे और ट्रेवर्स की इंपॉर्टेंट टर्म्स रिवाइज करेंगे। तो कल की क्लास भी कित-, कितने बजे होगी? सुबह आठ बजे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट है थियोडोलाइट की बेसिक डेफिनेशन समझना, और वो भी आपके लिए मैं आसान बनाने वाली हूँ। तो कल की क्लास में सुबह आठ बजे आना है और थियोडोलाइट और traversing दोनों टॉपिक्स को हम बढ़िया तरीके से रिवाइज करेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा नेट चला गया था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर मैंने देखा था आप आंसर कर रहे थे, ठीक है। चलिए, तो थियोडोलाइट और traversing के बाद विश्वजीत लेवलिंग टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो कल थियोडोलाइट और traversing कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे। ओके, चलिए, तो अच्छे से रिवाइज करिए, अच्छे से अपनी तैयारी को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दीजिए और ऑल द वेरी बेस्ट आप सबको अपनी प्रिपरेशन के लिए। और मिलते हैं अपनी कल की क्लास में। Thank you everyone and have a nice day.